तो अगर आप अक्सर कंफ्यूज रहते हैं कि stop loss आप कैसे लगाएं, किन लेवल्स पे लगाएं, क्या कोई टूल है जो stop loss डिसाइड करने में आपकी मदद कर सकता है, तो ये video आपके लिए है, जरूर देखिएगा पूरा video. नमस्कार दोस्तों, मैं bharat jhunjhunwala आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि stop loss के ऊपर है। आज हम stop loss के बारे में चर्चा करेंगे। हम देखेंगे टूल्स जो कि आपको stop loss डिसाइड करने में मदद करता है। साथ ही साथ सिर्फ डिसीजन stop loss मतलब इनिशियल stop loss के लिए नहीं, बल्कि अगर आपको अपनी पोजीशंस को ट्रेल करना है तो वो भी आपको मदद करता है। जैसे कहते हैं ना कि ride the profits, cut the loss short, तो यही टूल्स हम देखेंगे कि कौन से ऐसे टूल्स हैं जो आपको प्रॉफिट्स को राइड करने में मदद करते हैं, कौन से ऐसे टूल्स हैं जिससे आप अपनी प्रॉफिट ट्रेल कर सकते हैं और ट्रेंड का पूरा मजा उठा सकते हैं। तो बहुत सारे टूल्स देखेंगे, प्राइस एक्शन के बेसिस पे देखेंगे, वोलेटिलिटी के बेसिस पे देखेंगे, एवरेज ट्रेंड टूल्स देखेंगे जो आपको stop loss डिसाइड करने में मदद करती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप ये चैनल पहली बार देख रहे हो तो सबसे पहला काम करना है आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बिना सब्सक्राइब करे आगे मत बढ़िएगा। और अगर आप हमारे चैनल के रेगुलर व्यूअर हो तो आपको तो पता ही है कि आपको क्या करना है, शेयर करना है। अब ये video जरूर से अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। कहां शेयर करेंगे? व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, ट्विटर पे, बहुत जगह आप हो। तो अगर आपको लगता है कि हमारे, हमारा कंटेंट वर्दी है, हमारे कंटेंट में दम है, तो जरूर से शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ जो सीखना चाहते हैं टेक्निकल एनालिसिस, जो स्टॉक मार्केट के बारे में इच्छुक है सीखने के लिए और सीख कर ट्रेड करने के लिए। तो बिना किसी विलंब के आगे बढ़ते हैं और हम आज देखेंगे definitive guide to stop loss. तो पहले हम ये समझते हैं कि stop loss होता क्या है। देखिए, ये सब लिटरेचर आप जब प्रेजेंटेशन हम आपको देंगे जब आप पढ़ लीजिएगा, लेकिन stop loss क्या होता है कि आपको बताता है कि आप गलत हो। एक ऐसा लेवल जहां पर आपका ट्रेड काम नहीं कर रहा है, एक ऐसा लेवल जहां पर आपका ट्रेड फेल हो गया, एक ऐसा लेवल जहां पर आपका सेटअप फेल हो गया। तो अगर वो रीजन ही नहीं बचा जिसके लिए आप ट्रेड में एंटर कर रहे हो तो आपको एग्जिट करना चाहिए। तो सोचिए, अगर आप एंटर करते हैं एक डबल बॉटम पे, राइट, ये डबल बॉटम पे आप एंटर करते हैं और समझिए इस स्विंग पे आप एंटर कर रहे हो, यहां पर आपकी एंट्री है। तो अब आपका एंट्री करने का जो कारण था वो था ये स्विंग का ब्रेक होना। अब किसी कारण से समझिए मार्केट में कोई अचानक में कोई सेलिंग आ गई या इस, इस स्टॉक में कोई अर्निंग्स गड़बड़ आ गई या कुछ भी न्यूज कुछ भी हुआ या ओवरऑल मार्केट में कुछ कमजोरी आ गई, और ये जो प्राइस है ये आपके एंट्री लेवल को ब्रीच कर देती है या आपके stop loss लेवल को ब्रीच कर देती है। तो अब आपका जो जो कारण है, जो कारण है एंट्री करने का, जो आपका रीजन था वही वैलिड नहीं रहा, क्योंकि आपका इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक हो गया है। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक हो गया है। तो अब देखिए ये स्टॉक कितना नीचे जाएगा ये किसी को नहीं पता, क्योंकि अच्छा ये ऐसा हम क्यों बोलते हैं कि कोई स्टॉक अगर एक ट्रेंड पकड़ लेता है ना तो वो ट्रेंड कंटिन्यू रहता है कुछ समय के लिए। ये तो हम जानते हैं कि अगर कोई भी ट्रेंड शुरुआत होती है तो कुछ समय के लिए कंटिन्यू रहती है। तो ये जो ट्रेंड है हो सकता है कुछ समय के लिए कंटिन्यू रहे, हो सकता है एक हफ्ते के लिए रहे, हो सकता है एक महीने के लिए रहे, हो सकता है कई महीनों के लिए रहे। तो अगर ये ऐसे नीचे जाता रहा, जाता रहा, जाता रहा और आपने अपना स्टॉप यहां नहीं काटा, आपने अपने पोजीशन से यहां एग्जिट नहीं करी, तो देखिए आपको क्या भरना पड़ सकता है। तो इसीलिए आपके कैपिटल को प्रिजर्व करने के लिए stop loss होता है। एक चीज याद रखिएगा। देखिए आपने हम हम सबने महेंद्र सिंह धोनी के बारे में जरूर सुना है, राइट। तो उनका एक बहुत ही कमाल का ट्रेड है जो कि वो रहते हैं कामसी, जिसे हम बोलते हैं बहुत शांत रहते हैं, बहुत शांत रहते हैं, राइट। तो अगर कोई गेम वो जीत जाते हैं तब भी वो शांत रहते हैं, कोई गेम अगर वो हार जाते हैं तब भी वो शांत रहते हैं, राइट। तो उनसे पूछा गया कि सर आप इतने कैप्टन कूल कैसे हैं, आपको कैप्टन कूल बोला जाता है, आप इतने कूल कैसे रहते हैं, जीतते हैं तब भी आप कूल रहते हैं, हारते हैं तब भी आप कूल रहते हैं। तो उन्होंने क्या कहा कि ये एक पार्ट ऑफ द प्रोसेस है, ये पार्ट ऑफ द प्रोसेस है, कभी हम जीतेंगे कभी हम हारेंगे। इंपॉर्टेंट क्या है कि हम अपना हंड्रेड परसेंट दे, हम प्रैक्टिस करें हंड्रेड परसेंट दे। हाँ, लेकिन आपको अगर पता है कि ये जो प्रोसेस है, ट्रेडिंग का प्रोसेस है, बिना बिना लॉसेस के आपका गेन नहीं होगा। आपको इस गेम में, इस प्रोसेस में लॉसेस भी होंगे, आपको प्रॉफिट्स भी होंगे। हमारा एज ए ट्रेडर गोल क्या होता है, अपने लॉसेस को स्मॉल रखे, और वो आप कैसे रखेंगे, राइट stop loss को चुनकर, राइट। तो stop loss जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है, आपकी कैपिटल को प्रिजर्व करता है और आपको बता देता है कि आप यहां पर गलत हैं। देखिए stop loss दो तरह के होते हैं, एक होता है fixed stop loss. Fixed stop loss मतलब कि मतलब कि आपने आपने ट्रेड लेते समय अपना स्टॉप जो है वो फिक्स कर लिया है ना। तो समझिए एक ट्रायंगल के बेसिस पे आप ट्रेड ले रहे हो, एक असेंडिंग ट्रायंगल पे आपने ट्रेड लिया, तो आपने अपना जो आपने ये डिसाइड किया कि अगर इस स्विंग के नीचे प्राइस आती है तो आप एग्जिट मार लोगे, तो ये स्विंग आपका stop loss हो गया, तो ये फिक्स stop loss हो गया, राइट। एक stop loss होता है जिसे हम डायनामिक stop loss बोलते हैं।
डायनामिक stop loss क्या होता है? देखिए, जैसे जैसे मार्केट की कंडीशन चेंज होती है वैसे वैसे आप अपने स्टॉप को चेंज कर लेते हो। तो जैसे कि बहुत जन लोगों को आपने सुना होगा एटीआर यूज करते हुए stop loss के लिए, जो एवरेज टू रेंज है, वॉलेटिलिटी के बेसिस पे stop loss को चेंज कर लिया। बहुत लोग मूविंग एवरेजेस यूज करते हैं stop loss के लिए। ये मैं सब दिखाऊंगा आपको कि कैसे इस्तेमाल हो सकता है। तो ये होता है डायनामिक stop loss, मतलब कि मार्केट के हिसाब से, राइट, आप जो है अपनी stop loss को चेंज कर रहे हो। तो अगर आप ट्रेंड में चले गए या कोई फिक्स stop loss नहीं है आपका, एक मार्केट के हिसाब से आपका डायनामिक stop loss हो गया। अब जैसे मैंने आपको कहा कि why stop loss is important, ये क्वेश्चन जैसे मैंने आपको पूछा और ये अभी मैंने आपको डिस्कस ही किया कि why stop loss is very important. देखिए, सबसे बड़ी बात कि हम छोटे ट्रेडर हैं और हमारे पास जो कैपिटल है वो बहुत फाइनाइट है, राइट। छोटे कैपिटल रहता है हमारे पास। अभी छोटे ट्रेडर, हम बड़े एच एन आई तो है नहीं, हमारे पास 400, 500, 700, 1000 करोड़ रुपए है नहीं। छोटा कैपिटल है हमारे पास, हमारे पास कैपिटल फाइनाइट, बहुत फाइनाइट कैपिटल है। तो हमें छोटे कैपिटल से बड़ा पैसा बनाने का एक ही तरीका होता है जो आपको अपनी पोजीशन को चर्न करना पड़ता है। चर्न मतलब कि अगर एक ही स्टॉक को लेकर या कुछ कपल ऑफ स्टॉक्स को लेकर आप बैठे रहे और वो नीचे जाता रहा, नीचे जाता रहा, आप उसके ऊपर बैठे रहे, तो आप एक लॉस मेकिंग पोजीशन में हैं और वो स्टॉक कब रिबाउंड करेगा हमको नहीं पता। इसीलिए क्या करना है, हमें अपने पोजीशन को चर्न करना है। एंट्री की, प्रॉफिट हुआ, निकले, एक्सटेंड हो गया वो स्टॉक, हम जानते हैं कि यहाँ से कंसोलिडेट करेगा या करेक्ट कर सकता है, उस स्टॉक से निकले दूसरे स्टॉक में घुसे, वो अपने का stop loss हिट किया, वहां से निकले दूसरे में घुसे, फिर वहां पर टारगेट मिला, वहां से निकले दूसरे में घुसे। तो इस तरह से चर्निंग करते रहनी पड़ती है। तो ये चर्निंग बहुत जरूरी होती है, फाइनाइट कैपिटल के साथ चर्निंग बहुत जरूरी होती है। और अगर आपने कोई बड़ा लॉस ले लिया, अगर आपने कोई बड़ा लॉस ले लिया फ्रेंड्स, तो उसका रिकवरी करने में बहुत बहुत तकलीफ होती है। एक रिस्क मैनेजमेंट और stop loss का video हम लोगों ने डाल रखा है, मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, आप जरूर देखिएगा। उसमें एक टेबल में मैंने बताया है कि अगर कितना परसेंटेज ऑफ स्टॉप अगर आप लॉस लेते हो तो कितना परसेंटेज चाहिए उसको रिकवर करने के लिए। तो भी एक बड़ा लॉस एक बड़ा एफर्ट मांगता है, ये चीज का ध्यान रखिएगा। तो एज ए रूल आप याद रखिएगा कि आपका कोई भी लॉस 10% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ये तो इससे भी कम होना चाहिए। हम तो इससे भी कम stop loss रखते हैं। मैं तो उन्हीं पोजीशंस में एंट्री करता हूं जहां पर stop loss 5% से कम हो, या अच्छे मार्केट में जहां पर stop loss 3% से कम हो वहीं पर एंट्री करता हूं। तो ये 10% तो हमारा मैक्सिमम स्टॉप होता है, मैक्सिमम, इसके नीचे तो हम जा ही नहीं सकते, इसके इससे ऊपर तो जा ही नहीं सकते। और जब पर्सनली जब हम ट्रेड करते हैं तो हमारा मेरा गोल होता है 2 से 5% का बस।
यहां पर इससे इससे ये नॉन निगोशिएबल, ये तो नॉन निगोशिएबल है। इसके इससे ज्यादा अगर आप कहीं पर भी लॉस कर रहे हो या इससे ज्यादा stop loss कर रहे हो तो आप जिंदगी में पैसा नहीं बना पाओगे। मैं गारंटी बता रहा हूं, आप मार्केट को ऑड्स दे रहे हो, ऑड्स मार्केट के फेवर में। इतना जो है ये नेगोशिएबल है, दो से पांच परसेंट के बीच में अपना stop loss रहता है। Stop loss क्रिटिकल होता है आपके, समझिए किसी पोजीशन में आप बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड हो, राइट। जैसे कि बहुत बार क्या होता है, अर्निंग्स में आ, हम अर्निंग्स को खेलते हैं। कई बार ऐसा होता है कि बहुत अच्छा टिप मिला या बहुत अच्छा कहीं से आपको इंफॉर्मेशन मिली, तो ऐसा कई बार होता है ना कि अपने सोचते हैं कि भाई एक अगर आप समझिए दस हजार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हो तो कहीं से आपको टिप मिलती है, कहीं से आपको कोई इंफॉर्मेशन मिलती है, तो आप दस के बदले कभी कभी उसमें पचास हजार भी इन्वेस्ट कर देते हो। मतलब चलो एक बार रिस्क लेके देखते हैं। लेकिन जब आपका पोजीशन इतना कॉन्सेंट्रेटेड रहता है, आपका पोजीशन इतनी कॉन्सेंट्रेटेड जब रहती है एक ही पोजीशन में आपका मैक्सिमम समझिए फिफ्टी सिक्सटी परसेंट आपने कैपिटल डाल दिया है, इतना कॉन्सेंट्रेटेड अगर आपका पोजीशन रहता है तो वहां पर stop loss को समझना और वहां पर stop loss रखना और उस stop loss को फॉलो करना बहुत जरूरी होता है। तो जब भी आपका कॉन्सेंट्रेशन पोजीशन होता है, आप याद रखिएगा आपको रिस्क एक्स्ट्रा होता है और इस रिस्क से आपका बचाव करती है stop loss कि अगर कहीं पर भी किसी भी हालत में खुदा ना खास्ता ये पोजीशन गलत हो जाए या ये ट्रेड उल्टा पड़ जाए तो आप एक मिनिमम लॉस लेके निकल जाओ, आप अपना कैपिटल वहां फंसा के मत रखो, राइट। याद फ्रेंड याद रखिएगा, टॉप से, राइट, टॉप से नीचे जब स्टॉक गिरता है तो वो सौ दो सौ परसेंट का करेक्शन ऊपर से लेकर नीचे तक भी दे सकता है। मैं आपको दिखाऊंगा अभी ऐसे ऐसे चार्ट्स। और और एक एक सबसे मस्त सबसे मस्त बात है stop loss के लिए कि ये जो होता है ना बहुत फ्लेक्सिबल होता है। Stop loss को यूज करना बहुत फ्लेक्सिबल होता है। बहुत तरीके हम आपको दिखाएंगे और आपके सुविधा के हिसाब से आप stop loss को इस्तेमाल कर पाओगे। कैसे इस्तेमाल कर पाओगे दिखाऊंगा, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखिए जैसे कि यहां पर ये एक पोजीशन, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट थी। सपोर्ट और रेजिस्टेंस हम समझते हैं क्या होता है, राइट। नहीं समझता नहीं समझते तो उसके ऊपर भी बहुत सारी video हम लोगों ने बना रखी है, जाके प्लेलिस्ट में देखिए मिलेगा आपको। तो यहां पर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट था और यहां पर हम देखें कि सपोर्ट पे प्राइस जो है वो बार बार सपोर्ट खा के ऊपर जा रही है, ओके। तो हमने क्या किया, हमने सोचा कि अब प्राइस अगर सपोर्ट पे ऊपर बाउंस करेगी तो हम बाई कर लेंगे। तो सपोज यहां पर प्राइस ने सपोर्ट पे बाय बाउंस किया और आपने यहां पर बाई कर लिया। अब ये देखिए पोजीशन ऊपर जाती है, ऊपर जाती है, आपने समझिए इस बड़े कैंडल पे बाई किया, पोजीशन ऊपर जाती है और आपने अपना stop loss यहां पर रखा कि भाई ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, अगर ये सपोर्ट टूट जाता है तो ये जो ट्रेड है वो पूरा नेगेट हो जाता है, तो आपने अपना stop loss यहां पर रखा। अब ये पोजीशन अगर आपके अगेंस्ट जाती है मेरे दोस्त, तो देखिए अगर आपने यहां पर stop loss ले लिया होता तो आपका लॉस कितना होता? मैक्सिमम यहां पर जो हम बोल सकते हैं दो से पांच परसेंट के बीच में। एग्जैक्ट फिगर मेरे को पता नहीं, लेकिन चलिए मैं, मैं ये मानता हूं कि दो से पांच परसेंट के बीच में ज्यादा, ज्यादा लॉस नहीं है। अगर आपने यहां लिया तो ठीक है, लेकिन अगर आप यहां नहीं ले पाओगे लॉस तो मैं आपको गारंटी के साथ बोल सकता हूं आप यहां पर भी अपने लॉस बुक नहीं करोगे। मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं यहां पर भी अपना लॉस बुक नहीं करोगे। मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं आप सीधा यहां पर लॉस बुक करोगे अपना एकदम बॉटम में। ये वाला stop loss आप यहां पर बुक करोगे तो या तो आप यहां पर अठारह सौ के अठारह सौ पचास के आसपास अगर आप अपना लॉस बुक कर लेते तो या तो यहां करो या यहां पर चौदह सौ पचास के पास अपना लॉस बुक करो तो चार सौ पॉइंट। या देखिए अब ये चार सौ पॉइंट का लॉस है। अगर आपने पचास स्टॉक भी खरीद के रखे हैं और आपने यहां पर stop loss अपना बुक नहीं किया तो चार सौ पचास इंटू चार सौ आप कैलकुलेट कर लीजिए बीस हजार रुपया होता है, राइट। तो बीस हजार का एक्स्ट्रा लॉस आपने बुक किया और यहां पर अगर आप अपना लॉस बुक करते तो हो सकता छोटा लॉस आपका होता और आप वहां से निकल जाते। अब आपने सोची है पचास स्टॉक तो नहीं लेंगे, आप ज्यादा ही लिए होंगे कई कई जन। अब ये पचास तो छोटी पोजीशन है, ये पचास के बदले अगर आप सोचिए पांच हजार हो, इस पचास स्टॉक के बदले समझिए पांच हजार हो तो क्या होगा, आपका लॉस कहां तक जाएगा। एक लॉट फ्यूचर का हो तो क्या होगा समझिए आप, एक फ्यूचर के लॉट पे अगर आप चार सौ रुपए का नुकसान लेते हो तो आप समझो क्या होगा, कैपिटल आपकी साफ हो जाएगी एक ही ट्रेड में। तो या तो यहां पर शांति से लॉस बुक कर लो अच्छे बच्चे की तरह stop loss फॉलो करके, और अगर आप यहां नहीं बुक कर पाए तो ये मेरी गारंटी है आप यहां बुक करोगे, गारंटी के साथ बोल रहा हूं, और जैसे ही आप बुक करोगे मार्केट घूम जाएगा। ये नियम होता है, नियम है, ये ट्रैप है। तो सबसे पहली आदत हमें यह जाननी है कि stop loss हमें लेना सीखना है, और stop loss को कैसे लगाना, कहां लगाना है, वो हम यहां पर डिस्कस करेंगे इसी video में। अब यहां पर देखिए चार तरह के stop loss होते हैं, यहां पर हम चार तरह के stop loss डिस्कस करेंगे। पहला तरीका होता है पैटर्न बेस्ड, मतलब कि प्राइस एक्शन को हम इस्तेमाल करेंगे। प्राइस एक्शन पैटर्न जैसे कि double double bottom, double top, head and shoulder, ascending triangle, descending triangle, symmetrical triangle, flag, pennant, ये सब के बेसिस पे हम अगर ट्रेड लेते हैं तो पैटर्न बेस्ड stop loss होते हैं कि वही वहां पर जहां पर ये पैटर्न नेगेट हो रहा है वहां पर वो stop loss हम ले लेंगे कि ये हम भाई ये हेड एंड शोल्डर यहाँ फेल हो गया, या ये रेक्टेंगल यहाँ फेल हो गया, या ये ट्रायंगल यहाँ फेल हो गया, जहां पर वो पैटर्न निगेट हो रहा है हम stop loss ले लेंगे। दूसरा होता है वोलेटिलिटी बेस्ड। दूसरा होता है वोलेटिलिटी बेस्ड, मतलब कि अगर एक ऐसा टूल हम इस्तेमाल करें कि मार्केट अगर ज्यादा वॉलेटाइल हो तो वो stop loss हमें वो टूल अपने आप एडजस्ट करके दे दे, ठीक है। तीसरा होता है ट्रेंड बेस। ट्रेंड बेस जो stop loss है ये ज्यादातर ट्रेलिंग में काम आता है। ट्रेलिंग का मतलब क्या होता है कि आपने एक पोजीशन में एंट्री कर ली है और अब आप उस पोजीशन को ट्रेल कर रहे हो कि अब एंट्री हो गया है, हम प्रॉफिट्स में है, लेकिन अब अपने प्रॉफिट्स को बचाने के लिए हम अपने stop loss को ट्रेल करते जा रहे हैं, तो वो जनरली ट्रेंड बेस होती है। और चौथा होता है fixed rupees based, right, fixed rupee based stop loss होता है। तो चारों stop loss को एक एक करके देखेंगे और इन चारों को किस तरह से यूज करना है, कौन कौन से टूल इन चारों stop loss को जब हम लगाते हैं तब हम वो सब टूल भी देखेंगे यहां पर। तो पहले बढ़ते हैं पैटर्न बेस्ड stop loss. पहले पैटर्न बेस्ड stop loss को देखते हैं कि पैटर्न बेस्ड stop loss क्या होता है, राइट। तो पैटर्न बेस्ड stop loss होता है फ्रेंड्स कि आपने समझिए, जैसे मैंने आपको बताया कि कोई ब्रेकआउट ट्रेड लिया, राइट, ये समझिए रेक्टेंगल का या असेंडिंग ट्रायंगल का ब्रेकआउट ट्रेड है। तो ये पैटर्न का जो ट्रेड जनरली आप यहां पर भी stop loss लगा सकते हैं, यहां पर भी stop loss लगा सकते हैं, या सीधा इस बेस के नीचे भी stop loss लगा सकते हैं। तो प्राइस एक्शन के बेसिस पे आप stop loss ले रहे हैं। तो यहां पर मैंने कहा कि ये तीन तरह से stop loss लग सकती हैं, एक ब्रेकआउट लेवल पे लग सकती है, एक स्विंग लेवल्स पे लग सकती है और एक पैटर्न हाई लो पे लग सकती है। तो देखिए क्या होता है, तीनों को देखते हैं एक एक करके। तो यहां पर देखिए ये एक डब्ल्यू पैटर्न है, आप अगर ठीक से पहचान पाओ इसे तो ये डब्ल्यू पैटर्न है, राइट। और ये डब्ल्यू पैटर्न यहां पर ब्रेकआउट देता है, ये ब्रेकआउट यहां पर देता है। तो अगर आप ब्रेकआउट पे एंट्री करते हो तो इस ब्रेकआउट लेवल पे आप stop loss लगा सकते हो, ये ब्रेकआउट लेवल पे आप stop loss लगा सकते हो। पैटर्न के पैटर्न ही है, जहां पर ब्रेकआउट हुआ आपने stop loss लगा लिया और आपने ये माइंडसेट किया कि भाई अगर ये प्राइस आके जैसे नीचे आ जाएगी तो मैं इसे ब्रेकआउट फेल मानूंगा और मैं इस ट्रेड से निकल जाऊंगा। तो आपने ब्रेकआउट लेवल पे stop loss लगा लिया। लेकिन जनरली इसमें प्रॉब्लम क्या होती है ना फ्रेंड्स, <coughs> इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि कई बार प्राइस जो है वो ब्रेकआउट लेवल्स को वापस रिटेस्ट करने के लिए आ जाती है, और अगर आप इतना टाइट स्टॉप रखोगे तो वो आपको यहां पर शेकआउट करके कुछ इस तरह से वापस ऊपर की तरफ चली जाएगी। तो इसका ये डिसएडवांटेज है, तो ये चीज एक चीज का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट होता है स्विंग लेवल। अब यहां पर देखिए ये ब्रेकआउट लेवल था, प्राइस यहां से ब्रेकआउट हुई, लेकिन उस ब्रेकआउट के पहले प्राइस ने यहां पर एक स्विंग बनाया है ना, प्राइस ने एक स्विंग बनाया। तो अब आप क्या करोगे, आप जो अपना स्टॉप है वो आप स्विंग लेवल पे रख दोगे, राइट। यहां पर अब जो है पैटर्न बेस्ड स्टॉप ही है, पैटर्न बेस्ड पैटर्न पे ही रख रहे हैं अपना स्टॉप, तो ये स्विंग लेवल पे आप स्टॉप रख दोगे। इससे क्या होता है फ्रेंड्स, आपको एक बफर मिल जाता है, एक रूम मिल जाता है। तो कई बार क्या होता है ना, जैसे मैंने आपको कहा कि प्राइस जैसे ऊपर जाके हो सकता है ब्रेकआउट लेवल पे आए और फिर ऊपर चली जाए, तो अगर आप स्विंग लेवल पे अपना स्टॉप रख रहे हो तो आपको बफर मिल जाता है।
आपको यहाँ पर ट्रैप नहीं होगा, आपको यहाँ पर फंसा, आप यहाँ पर नहीं फंसोगे, क्योंकि generally maximum most of the जो ब्रेकआउट्स होते हैं, मोस्ट ऑफ द ब्रेकआउट्स वो रिटेस्ट करेंगे ही करेंगे, उनका वो कैरेक्टर होता है रिटेस्ट करने का। तो रिटेस्ट वो करेंगे तो आपको उस समय अगर आपने स्विंग लेवल पे stop loss रखा है तो वो आपको एक बफर मिल जाएगा और आप स्टॉप आउट होने से बच जाओगे। तीसरा तरह का stop loss होता है फ्रेंड्स, पैटर्न का लो। अब यहां पर देखिए, ये एक असेंडिंग ट्रायंगल है, एक असेंडिंग ट्रायंगल है। अब आप क्या करोगे जनरली, देखिए ये ब्रेकआउट लेवल हो गया, ये स्विंग लेवल हो गया और ये पूरे पैटर्न का लो हो गया, ये पूरे पैटर्न का लो हो गया। देखिए अब आप पूछोगे कि यार आपने तो तीन तरह के stop loss बता दिए पैटर्न ट्रेडिंग में, कौन सा रखे? मैं अभी आपको वो भी बता देता हूं कि कौन सा आपको फॉलो करना है। तो ये जो पैटर्न का लो है ये आपका stop loss हो जाएगा, राइट। तो कई बार क्या होता है कि ऐसे नीचे आके समझिए स्विंग को भी तोड़ के निकल जाए तो वो पैटर्न का लो के नीचे अगर आप stop loss रखोगे तो आपको ये भी शेकआउट नहीं करेंगे। अब, अब आप मुझे पूछोगे कि सर कौन सा बेस्ट है, कौन सा बेस्ट है? तो देखिए यहां पर इस चीज को ठीक से समझिए। ब्रेकआउट पे आप एंट्री करते हो ब्रेकआउट लेवल पे यहां पर, और आपका stop loss रहता है यहां पर। ये stop loss बहुत टाइट होता है और ये जो stop loss होगा वो एक से तीन परसेंट के बीच का stop loss होगा, ठीक है। स्विंग के नीचे अगर आप stop loss रखते हो तो ये थोड़ा सा रूम आपको देता है और ये जो stop loss होता है वो पांच से आठ परसेंट तक का stop loss रहता है। और ये जो पैटर्न का जो stop loss रहता है ये बहुत बड़ा stop loss रहता है, बहुत ज्यादा रूम देता है। और ये जो stop loss होता है वो आठ से पंद्रह परसेंट तक का और कभी-कभी तो बीस परसेंट तक का भी stop loss होता है। तो अब आप मेरे को बोलो कि अगर आप इतना टाइट स्टॉप रख लोगे तो there is a high probability कि वो आपको स्टॉप आउट करके चला जाएगा। अगर आप इतना बड़ा stop loss रखोगे तो भाई अगर ये stop loss हिट हो जाता है तो आपकी रिकवरी में बहुत टाइम लगेगा। जितना बड़ा आप लॉस लोगे उससे डबल ट्रिपल आपको रिकवरी करनी पड़ती है, तो ये भी फायदा नहीं है। तो हम अपनाएंगे बीच का रास्ता, हम अपनाएंगे बीच का रास्ता, हम यूज करेंगे स्विंग लेवल। जो लेटेस्ट स्विंग होगा ब्रेकआउट के पहले हम वहां पर अपना stop loss रख लेंगे। अगर इसमें क्या होता है ना कि अगर आप थोड़ा सा लंबे समय के इन्वेस्टर हो या आप, आपका प्रीव्यू थोड़ा सा लंबा होता है, राइट, कोई स्टॉक लिया आपने, कोई अच्छी रिसर्च पे स्टॉक लिया आपने, या आपको कहीं से अच्छा न्यूज मिली हो कंपनी के कारण से, जहां पर अच्छा प्रोस्पेक्ट्स है आपको लगता है, तब आप ये जो है पैटर्न लो के बेसिस पे stop loss रख सकते हो।
लेकिन अगर आपने बहुत क्विक स्कैल्पिंग के लिए आपने ट्रेड ली कि एक दो दिन मैं ज्यादा दिन नहीं रुकूंगा, एक दो दिन में अगर जितना मूव आना है आ जाना है, मैं एक दो दिन के अंदर निकल जाऊंगा, तब आप रख सकते हो ब्रेकआउट लेवल पे। और अगर आपको एक स्विंग पकड़ना है जहां पर आप ये सोचते हो कि नहीं पांच से बीस परसेंट तक का मैं मूव पकड़ लेता हूं, तब आप रखोगे स्विंग लेवल पे। ब्रेकआउट के पहले जो स्विंग है उन लेवल पे आप stop loss रखोगे। तभी कंफ्यूजन क्लियर कि किस समय कौन सा stop loss रखना है, ये अपने को अब समझ में आ गया। नेक्स्ट हम आ जाते हैं volatility based stop loss. Volatility based stop loss हम दो तरीके से यूज कर सकते हैं। पहले हम यूज कर सकते हैं बॉलिंजर बैंड। जब जैसे देखिए, जैसे वोलेटिलिटी की बात करती है, अगर आप जैसे वोलेटिलिटी की बात करोगे तो आपके जहन में सिर्फ दो ही, सबसे पहला तो बॉलिंजर बैंड ही आ जाता है और दूसरा आ जाता है एटीआर। और अभी एक नया इंडिकेटर जो काफी चर्चे में है वो है सुपर ट्रेंड। तो आप बॉलिंजर, हम आज के video में हम बॉलिंजर बैंड और एटीआर की ही बात करेंगे, सुपर ट्रेंड की अभी बात नहीं करेंगे। ये थोड़ा सा एडवांस हो जाता है stop loss वगैरह में, थोड़ा सा एडवांस हो जाता है क्योंकि इसकी सेटिंग वेटिंग बहुत चेंज करनी पड़ती है। लेकिन हाँ, बॉलिंजर और एटीआर में सिंपल एडजस्टमेंट होती है, सिंपल सेटिंग होती है, तो वो हम अभी कर लेंगे। तो वोलेटिलिटी बेस्ड stop loss, अच्छा वोलेटिलिटी बेस्ड stop loss में फायदा क्या होता है फ्रेंड्स, हम जब जानते हैं, हमें पता है जब मार्केट ऊपर जाता है, जब एक बुल मार्केट रहता है, तो उस समय जो वोलेटिलिटी होती है वो कम होती है, राइट। तो उस समय प्राइस इतना फ्लक्चुएट नहीं करते और उस समय हमारा शेकआउट होने का जो चांसेस होता है वो कम होता है क्योंकि वोलेटिलिटी कम होती है। जब मार्केट नीचे गिरती है उस समय वोलेटिलिटी बहुत ज्यादा होती है। आपने देखा होगा VIX, VIX जो VIX इंडेक्स है, VIX जो इंडेक्स है, जब ट्रेंड ऊपर की तरफ है, जब स्ट्रॉन्ग ट्रेंड रहता है तो VIX जो है जनरली एकदम नॉर्मल रहता है, वो सोलह सत्रह के आसपास, उन्नीस से लेकर पंद्रह के बीच में रहता है। लेकिन जब ट्रेंड नीचे गिरता है, जब मार्केट में खराब खबर आती है, ट्रेंड नीचे गिरता है, तो आप देखोगे वो बीस, इक्कीस, बाईस तक चला जाता है। कोविड के समय तो बहुत ऊंचा गया था, जाके आप VIX का चार्ट देखो आपको समझ में आ जाएगा। और ये चीज आप देखिएगा, जब मार्केट ऊपर जाता है, स्ट्रॉन्ग मार्केट रहता है, बुल मार्केट रहता है, तो VIX ठंडा रहता है, आराम से एक ही लेवल पे रहता है। और जैसे मार्केट में हलचल मच जाती है, मार्केट गिरना शुरू हो जाता है, तो VIX भी शूट होना शुरू हो जाता है। तो जब मार्केट गिरती है तो मार्केट की जो प्राइस एक्शन है वो ज्यादा वोलेटाइल होती है, ऐसे बड़े-बड़े कैंडल्स बनते हैं। तो जब ये बड़े-बड़े कैंडल्स बनते हैं तो there is a high probability कि आपको शेकआउट करके निकल जाए। तो अगर आपने फिक्स्ड stop loss रखा मार्केट गिरते समय, तो कई बार ऐसा होगा, समझिए ऐसे आपने यहां पर शॉर्ट किया और ये, ये ऐसे करके ऐसे निकल जाएगा। फिक्स stop loss आपने रखा तो आपको ऐसे अचानक में कोई खबर आएगी, आपको शेकआउट करेगी, लेकिन फिर जैसे ही वो खबर जो है डाइजेस्ट हो जाएगी, जिसे हम इंफॉर्मेशन आर्बिट्राज बोलते हैं, जैसे वो खबर डाइजेस्ट हो जाएगी प्राइस वापस नीचे आ जाएगी। तो ये आपको वोलेटिलिटी के कारण आपको यहाँ पर नुकसान झेलना पड़ गया। तो जनरली उस समय आप वोलेटिलिटी बेस्ड stop loss इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड इसमें एक बहुत बड़ा कैच होता है। इसमें एक वोलेटिलिटी बेस्ड stop loss का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज क्या होता है, अगर आपको पता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, नहीं तो हम कभी डिस्कस करेंगे कि वोलेटिलिटी बेस्ड stop loss क्यों इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ये एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है, कभी हम आपके साथ आराम से डिस्कस करेंगे ये चीज, राइट। तो यहां पर देखिए, पहले हम यूज करेंगे बॉलिंजर बैंड को, Bollinger band based stop loss. ध्यान से समझिएगा, बहुत मस्त एप्लीकेशन है। और ये जो एप्लीकेशन मैं आपको बता रहा हूं बॉलिंजर बैंड की, ये आपने या तो बहुत या तो देखा ही नहीं है कहीं, तो किताब उताब में तो है नहीं, और ये थोड़ी प्रैक्टिस से मैंने इसको एहतियात किया है। तो जनरली हम जानते हैं कि जब हम two standard deviation, Bollinger band की जो नॉर्मल जो सेटिंग्स होती है वो टू स्टैंडर्ड डिविएशन की होती है, और टू स्टैंडर्ड डिविएशन जो होता है फ्रेंड्स देखिए, टू स्टैंडर्ड डिविएशन जो होता है वो 95% डेटा को वो कवर कर लेता है, राइट। तो जैसे कि अगर प्राइस इस तरह से कोई प्राइस बन रही है, इस तरह से प्राइस बन रही है, और हम two standard deviation Bollinger band इसके ऊपर लगाते हैं ऐसे, तो ये जो 95% डेटा को कवर कर लेता है, काफी बड़ा डेटा कवर करता है, 95% डेटा कवर कर लेता है। हमने यहां पर क्या किया, इसको थोड़ा सा ट्वीक कर दिया, इसको हमने 2.5 स्टैंडर्ड डिविएशन कर दिया। लेकिन जब ये स्टैंडर्ड बॉलिंजर बैंड जब 3 स्टैंडर्ड डिविएशन होता है तो 99.7 डेटा परसेंट डेटा को वो कर लेता है कवर। तो हम लोगों ने थोड़ा सा इसको ट्वीक कर दिया, हम लोगों ने बॉलिंजर बैंड की स्टैंडर्ड डिविएशन को 2.5 कर दी, ना 2 रखा ना 3 रखा, बीच में कर दिया। अब 97% डेटा, 97% डेटा जो है ये बॉलिंजर बैंड 2.5 सेटिंग की बॉलिंजर बैंड के अंदर कवर्ड रहेगी, 2.5 सेटिंग की बॉलिंजर बैंड के अंदर 97% डेटा कवर्ड रहेगी। और फिर आप सोच रहे होंगे कि इससे क्या होगा, इससे क्या होगा मैं आपको बताता हूं। तो देखिए, अगर 97% डेटा 2.5% स्टैंडर्ड डिविएशन बॉलिंजर बैंड के अंदर है और अगर इसमें से कोई डेटा बाहर निकलता है, इसमें से कोई डेटा बाहर निकलता है, इसका मतलब वो कैसा बिहेव कर रहा है, जैसा 97% डेटा बिहेव नहीं कर रहा है उससे कुछ अलग बिहेव कर रहा है। बात समझ रहे हो? अगर 2.5 स्टैंडर्ड डिविएशन, 2.5 स्टैंडर्ड डिविएशन अगर 97% ऑफ प्राइस डेटा को कवर कर लेता है, तो इसका मतलब है कि अगर कोई प्राइस का बार या कोई प्राइस का कैंडल 2.5 स्टैंडर्ड डिविएशन के बॉलिंजर बैंड से बाहर निकलता है, इसका मतलब उस जगह पर या उस बैंड पे, उस कैंडल पे, उस स्विंग पे कुछ ना कुछ अलग हुआ है। तभी तो 97 परसेंट टाइम्स जो सही है उसको छोड़ के बाहर निकल गया। ठीक से समझिएगा। तो यहाँ पर देखिए, वो जो इवेंट हुआ है या कोई ऐसा इवेंट हुआ है जिसके कारण ये जो प्राइस है 2.5 स्टैंडर्ड डिविएशन को पीएस करके निकल गई, वो कोई अलग इवेंट है। या तो कोई बड़ी पोजीशन बनी है या कोई बड़ी पोजीशन निकली है या कुछ ना कुछ अलग हुआ है। तो अगर कुछ ना कुछ यहाँ पर अलग हुआ है तो हम इस पॉइंट को stop loss बनाएँगे, क्योंकि ये हमें बताता है कि भैया ये जो मूव जो है 97 परसेंट टाइम तो मूव एकदम ठीक थी, ऐसा एक दिन में किसने क्या कर दिया जो मूव जो है two standard deviation 97 percent of move से अलग हो गई। तो इसमें करने वाला आदमी तो कोई बड़ा ही आदमी होगा, है ना। तो ये हम stop loss अपना रखेंगे। तो अब अगर ये सपोर्ट टूटता है तो आप यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन लोगे, और अगर यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन लोगे तो देखिए ये जो प्राइस, ये वाला जो कैंडल है वो बॉलिंजर बैंड के ऊपर बंद हुई है, 2.5 स्टैंडर्ड डिविएशन का बॉलिंजर बैंड है, तो ये हमारा stop loss रहेगा। अब हम लोगों ने क्या किया, वोलेटिलिटी बेस्ड stop loss हम लोगों ने यहाँ पर बना लिया। तो देखिए ये पोजीशन अगर आप लो, इस तरह से अगर आप ट्रेड मैनेज करो तो यहाँ पर देखिए ये जो लेवल है ये वापस आई नहीं, ये पुल बैक भी हुआ। जैसे मैंने आपको क्या क्या गिरता हुआ मार्केट जो है वो हमेशा फंसाएगा और एक बार वो वापस ऊपर जाएगा ही जाएगा, एक बार वापस ऊपर जाएगा ही। वो बाकी जो बचे यहाँ पर जो जिसने बुद्धिमानी दिखा के शॉर्ट की है ना, ये स्मार्ट मनी शॉर्ट करता है, और यहाँ पर जो बुद्धिमानी दिखा के जिस बंदे ने शॉर्ट किया है उसको फंसाने के लिए ऊपर जाएगा ही जाएगा। और उसको फंसाने के लिए अगर ये ऊपर जाएगा तो देखिए हम लोगों ने लास्ट टाइम जो, जो stop loss देखा था, जो ब्रेकआउट वाला stop loss देखा था, देखिए ये ब्रेकआउट वाला stop loss था, तो ये देखिए आपके ब्रेकआउट वाले stop loss को हिला देगा। देखिए ये स्विंग वाला stop loss था, ये आपके स्विंग वाले stop loss को भी हिला देगा। तो जैसे मैंने आपको कहा ना कि जब bear market आता है, जब प्राइसेस नीचे गिरती है, जब प्राइस का कैरेक्टर चेंज हो जाता है, जब नीचे गिरना शुरू होगा तो वोलेटाइल हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पर हमने वोलेटिलिटी बेस्ड stop loss लगा दिया, तो वहाँ तक पहुँचा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर भैया इसने ऑलरेडी शॉर्ट कर दिया है, किसी बड़े प्लेयर ने यहाँ पर ऑलरेडी शॉर्ट कर दिया है। तो अब अगर ये इसके ऊपर लेके जाएगा तो उसकी तो शॉर्ट पोजीशन खराब हो जाएगी, इसीलिए ठीक उसके थोड़ा सा नीचे ले जाके ये प्राइस को घुमा देता है। देखिए चाल समझिए, तरीका समझिए, और जैसे मैं आपको पहले भी कह चुका हूँ, आपको नजर नहीं बदलनी है, आपको सिर्फ सेम चार्ट्स होते। मैं देखिए मैं कुछ आपको अलग नहीं बताता। एक आप सोचते होगे कि bharat jhunjhunwala के प्रोग्राम में bharat jhunjhunwala कुछ अलग बताता है, मैं कुछ अलग नहीं बताता, मैं आपको सही तरीका बताता हूँ। और बहुत लोग फ्रेंड्स प्रोग्राम ज्वाइन करते हैं ये सोच के कि bharat jhunjhunwala कोई शॉर्टकट दे देगा, bharat jhunjhunwala अपनी ज़िंदगी आसान कर देगा। नहीं, मेरे साथ अगर आप काम करोगे तो मैं आपको जम के मेहनत कराऊंगा, जम के खटाऊंगा आपको, क्योंकि मुझे आपको तैयार करना है कि मार्केट के लिए, जहां पर आपसे ज्यादा स्मार्ट बंदा बैठा हुआ है कंप्यूटर के ऑपोजिट साइड में, अपने को दिखता नहीं है। आप जब ट्रेड कर रहे हो, आप वर्ल्ड के बेस्ट ब्रेन्स के अगेंस्ट ट्रेड कर रहे हो। अब तो आप वर्ल्ड के बेस्ट कंप्यूटर्स के अगेंस्ट में ट्रेड कर रहे हो, तो वैसी तैयारी आपको चाहिए। और मैं बार-बार यही बोलता हूं कि अगर आप trading को लेकर सीरियस नहीं हो, अगर आप trading को लेकर मेहनत नहीं करना चाहते, तो कम से कम मेरे प्रोग्राम से ज्वाइन मत करिए, मेंटरशिप तो बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि वहां पर भैया खटनी होगी। वहां पर इजी ऐसा कोई, जैसे मैंने कहा ना कि मैजिक कैप्सूल मैं दे दूंगा और आपको लगेगा कि कल से ही पैसा बनाना शुरू, वैसा नहीं होता है। जो लोग ये सोच के आते हैं उनको निराशा मिलती है। मेरे यहां खटना होगा। मैं थोड़ा ओल्ड स्कूल टाइप बंदा हूं, ऐसे ओल्ड स्कूल वाले होते हैं ना, राइट, तो मेरे यहां खटना होता है। तो यहां पर देखिए फ्रेंड्स क्या हुआ, ये ट्रेंड लाइन था और यहां पर ये देखिए ये वाला जो कैंडल है, यहां पर दो तीन चार कैंडल जो हैं वो बैंड्स के बाहर बंद हो गए, बैंड्स के बाहर बंद हो गए। इसका मतलब कि ये तीन चार कैंडल जो हैं वो बाकी 97% ऑफ द डेटा से कुछ हटके काम कर रहे हैं। देखिए यहां पर अगर आप ये डेटा देखो, सारे वो बैंड्स के अंदर ही है, लेकिन यहां पर ये कैंडल, ये कैंडल, ये कैंडल, ये कैंडल, ऐसा कुछ हो रहा है जो बाकी 97% डेटा से हटके काम कर रहे हैं। इसका मतलब कि कुछ ना कुछ अलग यहां पर हो रहा है। इसका मतलब यहां वॉलेटिलिटी अचानक में बढ़ रही है। जो नॉर्मल वॉलेटिलिटी थी, अगर नॉर्मल वॉलेटिलिटी होती तो 97% के तरह काम करती, लेकिन यहां पर तो कुछ वॉलेटिलिटी बढ़ना शुरू हो गई और फिर यहां पर वॉलेटिलिटी बढ़ना शुरू हो गई और फिर ये देखिए आ गया नीचे, ट्रेंड लाइन ब्रेक हुआ, नीचे आ गया। ये आपका सबसे एप्ट stop loss लेवल होगा, volatility based stop loss using Bollinger bands. Bollinger band को इस्तेमाल करके सेटिंग 2.5 स्टैंडर्ड डिविएशन, बाकी सब ठीक सेम है, वो 20 पीरियड मूविंग एवरेज ही है और सिर्फ स्टैंडर्ड डिविएशन हम लोगों ने चेंज कर दी, 2 की जगह 2.5 कर दी हम लोगों ने। यहां पर भी देखिए ये प्राइस गिर रहा है, बाकी सब समय प्राइस जो थी वो बॉलिंजर बैंड के अंदर थी। यहां पर क्या हुआ फ्रेंड्स, कुछ अचानक में ऐसा कुछ हुआ कि प्राइस बॉलिंजर बैंड के बाहर आ गई और 97% टाइम्स जो कैंडल नहीं कर रही है वो यहां पर कर रही है। ये यहां से ब्रेकआउट हुआ और प्राइस अपने ऊपर का रास्ता लेती है। आप यहां पर stop loss लगा दो, प्राइस जो है यहां पर कभी आ ही नहीं पाई वापस।
प्राइस जो है यहां पर कभी आ ही नहीं पाई। ये वोलेटिलिटी बेस्ड stop loss जब मार्केट रुख बदल रहा होता है, ऊपर से नीचे गिरने की तैयारी में या नीचे से ऊपर गिरने की तैयारी में। देखिए इमोशंस जो होते हैं ना, ह्यूमन इमोशंस जो होते हैं, इमोशंस कब होते हैं? सबसे हाई होते हैं जब मार्केट हाई पे होता है। यहां पर इमोशन सबसे हाई होता है, यहां पर यूफोरिया होता है, फोमो होता है। यहां पर जो है मार्केट जब लो पे रहता है, यहां पर भी इमोशन सबसे हाई होता है, यहां पर डर रहता है कि अब यहां से और कितना नीचे जाएगा। तो ये सब हाई इमोशन जोन है, हाई इमोशन जोन, इसको हाई इमोशन जोन बोला जाता है। और जब हाई इमोशन होता है तो आदमी के दिल में अनसर्टेनिटी होती है, और जब अनसर्टेनिटी होती है तो एग्जॉशन या वोलेटिलिटी होती है। तो देखिए high emotion zone, high emotion zone, volatility होती है। और उस समय अगर आप पैटर्न बेस्ड stop loss लगाओगे तो there is a high chance कि वो stop loss हिट हो जाएगा। इसीलिए उसके लिए हम लोग ये वोलेटिलिटी बेस्ड stop loss को इस्तेमाल करते हैं। तो अब नेक्स्ट जो stop loss टूल यूज करेंगे वो है एटीआर। अब हम लोगों ने बॉलिंजर बैंड देख लिया वोलेटिलिटी बेस्ड, अब हम एटीआर देखेंगे। एटीआर जैसे बॉलिंजर बैंड, जैसे इनिशियल पोजीशन, जैसे मैंने कहा ना कि stop loss दो जगह लगती हैं, एक होता है इनिशियल, इनिशियल मतलब जब आप पोजीशन लेते हो, और एक होता है ट्रेलिंग। जब आपका पोजीशन प्रॉफिटेबल हो जाता है तो आप stop loss को ट्रेल करते हो। जब आप इनिशियल stop loss नहीं रख सकते, सब समझिए आप यहां पर एंट्री लेते हो और आपने अपना stop loss यहां रखा, अब ये स्टॉक अगर यहां से ऊपर चला गया 25%, तो एक बात बताओ, आप stop loss नहीं रखोगे कि अगर ये नीचे आया 30% तो आपको stop loss करेगा? इतनी बड़ी बेवकूफ़ी तो हम नहीं कर सकते भैया, ऐसा तो बेवकूफ़ है नहीं। तो ऐसा कोई तरीका होगा जिससे हम अपने stop loss को ट्रेल कर सकते हैं? हाँ है, उसके लिए हम यूज करते हैं ATR. ATR is mainly use to trail position. एक बार पोजीशन हमारी डायरेक्शन में, एक्सपेक्टेड डायरेक्शन में मूव होना शुरू कर देगी तो हम फिर वो बॉलिंजर बैंड वाला या हम फिक्स्ड जो पैटर्न stop loss होता है उसको छोड़कर एटीआर एटीआर यूज करेंगे stop loss को ट्रेल करने में। तो यहां पर देखिए क्या हुआ कि ये, आ, ये, आ, ये यहां पर एक ट्रेड हमें मिला, और ये ट्रेड हमें मिला कैसे मिला कि ये ट्रेंड लाइन, बड़ी ट्रेंड लाइन जो है वो ब्रेक हो गई। हमने अपना इनिशियल stop loss यहां पर स्विंग हाई पे रख दिया, राइट। ये हमारा इनिशियल stop loss है, आई लिख दिया मैंने इनिशियल stop loss. अब जब ये ट्रेड हमारी डायरेक्शन में जाना शुरू होता है, हमारी डायरेक्शन में जाना शुरू होता है, तो हमने क्या किया, हमने इसको ट्रेल, इस ये एटीआर, एटीआर आप टाइप करोगे ना, एटीआर स्टॉप आपको टाइप करना है ट्रेडिंग व्यू में एटीआर स्टॉप।
तो और इसकी सेटिंग है फाइव और थ्री पॉइंट फाइव, ये सेटिंग आपको रखनी है, राइट। और देखिए सेटिंग का ऐसा है कि अलग-अलग स्टॉक, स्टॉक की अलग-अलग सेटिंग होती है। जनरली निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स फाइव और थ्री पॉइंट फाइव को फॉलो करते हैं। तो अब आप देखो कि जैसे जैसे ये पोजीशन नीचे जाते जा रही है, जैसे जैसे ये पोजीशन नीचे जाते जा रही है, जैसे जैसे पोजीशन आपके डायरेक्शन में जाते जा रही है, ये जो इंडिकेटर है ये भी नीचे जाते जा रहा है। अब आपको क्या करना है कि जैसे जैसे ये इंडिकेटर जिन जिन लेवल्स पे जाएगा, आपको रोज उन उन लेवल्स पे अपने stop losses को ट्रेल कर देना है, अपने stop losses को वहां पर लगा देना है। तो जैसे कि फाइनली समझिए ये, ये आपने शॉर्ट किया समवेयर यहां पर चार सौ सत्तर के आसपास, आपका इनिशियल stop losses चार सौ नब्बे के आसपास था, अभी पोजीशन चार सौ नौ के आसपास है और आपका stop losses चार सौ तीस के आसपास है। तो ये सुपर ट्रेंड, ये सुपर ट्रेंड नहीं, ये एटीआर ने आपको क्या बताया कि आपका पोजीशन जो, आपका इनिशियल stop losses जो है वो चार सौ से हट के चार सौ तीस पे आ जाना चाहिए। आपने चार सौ सत्तर पे शॉर्ट किया और अभी आपका stop losses चार सौ तीस पे है, इसका मतलब आप ऑलरेडी मार्केट का चालीस रुपया, आप मार्केट के पैसे से आप पोजीशन में हो, मार्केट का पैसा है। अगर आप stop losses भी हो जाता है तो आपको चालीस रुपया तो मिल गया, ये चालीस रुपए तो मेरे पक्के हो गए, है कि नहीं। अभी आप मार्केट के पैसे से अपने पोजीशन को ट्रेल कर रहे हो। तो ये है एटीआर बेस्ड और ये ट्रेलिंग के काम आता है। ट्रेलिंग, ट्रेलिंग मतलब कि इनिशियल एक बार पोजीशन जो एक बार, एक बार जो स्टॉक है, एक बार पोजीशन जो है आपके फेवर में मूव होना शुरू हो जाए तो आप इनिशियल स्टॉप नहीं रखकर आप जो है ट्रेलिंग स्टॉप रखना शुरू कर देंगे। ट्रेलिंग स्टॉप आप प्राइस एक्शन की वजह से भी रख सकते हैं, बहुत तरीके हैं। जनरली मैं जैसे मैंने आपको कहा वोलेटिलिटी स्टॉप जो होता है मुझे खुद को पर्सनली पसंद नहीं है, उसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है। और मैं आपसे, आपसे, आप लोग को, अगर आप लोगों को इतना, आ, आप लोगों ने बहुत वीडियो देख लिया और आप लोग बहुत दिन से मार्केट में भी हो, तो आप लोग अपने सुझाव जरूर बताएं कि वोलेटिलिटी वाला stop losses क्यों नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, क्या कारण होता है। तो ये एटीआर देखिए, और भी एग्जांपल मैं दिखाता हूं। अब यहां पर देखिए, ये इनिशियल जो एक ब्रेकआउट हम लोगों को मिला, महिंद्रा महिंद्रा का स्टॉक है, इनिशियल ब्रेकआउट यहां पर मिला हम लोगों को और हमने यहां पर ब्रेकआउट लेवल के स्विंग लेवल, देखिए स्विंग लेवल याद है आपको, फिक्स stop losses जो हम लोगों ने स्विंग लेवल पे हम लोगों ने अपना फिक्स stop losses लगा लिया, ये फिक्स stop losses हम लोगों ने स्विंग लेवल पे लगा लिया। अब ये ट्रेड जो है हमारे फेवर में जाता गया, चलता गया, चलता गया, चलता गया, और ये जो ग्रीन लाइन है ये एटीआर की लाइन है और हम हर एक बार इस एटीआर के लेवल पे अपना स्टॉप ले जाते रहे। तो यहां पर देखिए ऑलमोस्ट जो हमारी एंट्री करीबन नौ सौ रुपए के आसपास हुई थी, राइट, और हमारा stop losses जो इनिशियल stop losses करीबन आठ सौ सत्तर के आसपास था, अब ये पोजीशन जो है वो ग्यारह, तेरह सौ ग्यारह रुपए तक पहुंच चुकी है और हमारा इनिशियल stop losses यहां पर करीबन बारह सौ तीस के आसपास है। तो यहां पर देखिए जो जो 900 का पोजीशन था अभी 1300 हो गया है और 850 का पोजीशन, 850 का stop loss जो है वो ऊपर बढ़ के 1230 हो गया है। मतलब इसके बीच का जो डिफरेंस है, इसके बीच का जो डिफरेंस है वो आपका प्रॉफिट अभी आपने मार्केट से पक्का कर लिया। तो अगर कल के दिन कुछ ऐसा भी हो कि ये प्राइस नीचे अचानक में आ जाए और ये इन लेवल्स को तोड़ दे, तो आपका ये जो डिफरेंस है, ये जो डिफरेंस है वो आपके जेब में ऑलरेडी है। ट्रेल, और अगर आप देखो, अगर आप ये ट्रेलिंग इस्तेमाल करते हो तो ये आपको थोड़ा डिसिप्लिन में भी रखता है, राइट। ये आप ट्रेलिंग है जब आप इस्तेमाल करते हो ना, ये आपको थोड़ा डिसिप्लिन में भी रखता है। देखिए कितने अप्स एंड डाउन्स आए महिंद्रा एंड महिंद्रा में, लेकिन ये जो इंडिकेटर है एटीआर जो है, इसकी सेटिंग आप जरूर देख लीजिएगा, 5 और 3.5 मैंने कर दी है। ये जो कितने सारे अप्स एंड डाउन्स आए, लेकिन ये जो एटीआर है ये आपको पूरे डिसिप्लिन में रखता है। बोलता नहीं भैया बने रहो, नहीं भैया बने रहो, अभी और है, अभी और है, अभी जूस और है, आगे चलो सोना मिलेगा, राइट। तो यहां पर देखिए ये आपको कितने डिसिप्लिन में रखता रहा। नहीं तो क्या होता है ना, कई बार अपने इमोशन में अरे बाप रे बाप इतना गिर गया निकल जाओ, अरे ये क्या हो गया इतना बड़ा कैंडल निकल जाओ निकल जाओ, अरे ये क्या हो गया इतना बड़ा कैंडल निकल जाओ निकल जाओ, अरे राम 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 ये क्या हो गया निकल जाओ निकल जाओ, अपने ऐसे सोचते हैं। लेकिन नहीं, ये एटीआर वाला बंदा, एटीआर भैया आपको बोल रहे हैं नहीं बेटा बने रहो, अभी भी बहुत रंग है। तो क्या है ना कि समझिए आपने कोई पोजीशन में एंट्री की, कभी भी किसी पोजीशन में एंट्री की, तो जैसे प्रॉफिट होता है आपको 10-20% का प्रॉफिट होता है, तो आप आधा पोजीशन बुक कर लो और आधा एटीआर के हिसाब से ट्रेल करते जाओ। अब तो प्रॉफिट आपने बुक कर ही लिया है, अब एटीआर से ट्रेल करो ना, क्या दिक्कत है, पोजीशन को बना के रखो, बिना मतलब क्यों पोजीशन काटने जाए, है ना। तो ये है ATR based, ATR based stop loss. देखिए यहां पर भी ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट टूटा, हेड एंड शोल्डर आपको दिख रहा है, ये head and shoulder, right, head and shoulder वाला ट्रेड ब्रेकआउट पे ट्रेड लिया, आपका इनिशियल stop loss क्या है, राइट शोल्डर, राइट शोल्डर आपका इनिशियल stop loss है। और ये देखिए जैसे ही आपने ट्रेड लिया ये आपके फेवर में चला गया। अब जैसे ही आपके फेवर में चला गया आप क्या करोगे, इसको stop loss को ट्रेल करना शुरू कर दोगे एटीआर से। और यहां पर देखिए ये जो पोजीशन आपने करीबन 124 के आसपास ली होगी, ये ट्रेलिंग करते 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 आपको ऑलमोस्ट 96 के पास आपको स्टॉप आउट करता है, 96 के पास आपको स्टॉप आउट करता है। तो अब आप देखो कि कितना ये आराम से आपको मार्केट का पैसा इस्तेमाल करने ये यूजिंग मार्केट्स मनी, पैसे आपके इन्वेस्टेड है लेकिन स्टेक कुछ नहीं है, क्योंकि आप तो ऑलरेडी अपने प्रॉफिट को बचा चुके हो, स्टेक कुछ नहीं है मार्केट पे, पैसा आपका इन्वेस्टेड जरूर है, लेकिन अगर कल को मार्केट घूम जाता है तो आपको पता है कि आप इतना कमाओगे, इतना आपके जेब में ऑलरेडी है, आपने डाल लिया है, कल को अगर मार्केट घूम जाता है तो trailing stop loss का ये बेनिफिट होता है। ऑलराइट, तो ये है trailing stop loss.
फ्रेंड्स, आगे बढ़े उससे पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं अपने आपको थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं हमारे मेंटरशिप प्रोग्राम से। तो ये स्टॉक क्लब है जहां पर हम अपना इसी प्लेटफॉर्म के थ्रू हम अपना मेंटरशिप प्रोग्राम डिलीवर करते हैं। मैं स्टॉक मार्केट के बारे में और टेक्निकल एनालिसिस के लिए मैं ट्रेनिंग भी देता हूं। तो अगर आप इच्छुक हो, जैसे मैंने आपको कहा कि सीरियसली इच्छुक हो सीखने के और आपको लग रहा है कि आपको परस्यू करना है, सीरियसली मार्केट को परस्यू करना है, तब ये मेंटरशिप के बारे में सोचिए और इस मेंटरशिप पे एक बार जरूर नजर डाल दीजिए। यहां पर देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा 80 आवर्स का प्रोग्राम है जहां पर हम आपको स्ट्रेटेजीज देते हैं short term, long term, medium term में ट्रेड करने के लिए। सारी पोजिशनल स्ट्रेटेजीज होती है। मैं हिट एंड रन ट्रेडिंग पर विश्वास नहीं कर सकता, इसीलिए जो हमारे जितने भी हमारे जितने भी मेंटीज हैं, हमारे जितने भी मेंबर्स हैं, वो जितने भी मेंबर्स हैं, सारे मेंबर्स जो हैं वो प्रोफेशनल है, वर्किंग प्रोफेशनल है, अपना काम भी करते हैं, साथ साथ में ट्रेडिंग भी करते हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट्स उनको मिलते हैं। मैं आपको अभी उनके रिजल्ट्स भी दिखाऊंगा। तो ये मेंटरशिप 80 आवर्स का प्रोग्राम है जहां पर आपको लर्निंग आपकी 80 आवर्स रहती है। उसके बाद एक साल के लिए हम आपका हैंड होल्डिंग करते हैं। हम इंडाइसेस की, stock analysis, commodities, sectors, cryptos, global markets, trade book, ये ट्रेड बुक ये मेरे ट्रेड्स है जो मैं शेयर करता हूं, वो बार बार में रिवीजन आते हैं। रिसोर्स में हमारे सारे स्कैनर्स हम आपके साथ शेयर करते हैं, हमारा मार्केट टाइमिंग मॉडल शेयर करते हैं, लाइव सेशंस आपके साथ होती हैं जहां पर आपकी डाउट क्लियरिंग होती है, वन टू वन सेशन, ये ई मीट फीचर है जहां पर वन टू वन सेशन आप मेरे साथ होंगे आपकी, जहां पर आपके कोई बॉटल नेक से कहीं पर आप अटक रहे हो तो आपके साथ वन टू वन सेशन करके हम सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। हमारा कम्युनिटी है फ्रेंड्स यहाँ पर, जहां पर हमारे बाकी मेंटीज के साथ आप कनेक्ट कर सकते हो, लाइक माइंडेड ट्रेडर्स के साथ कनेक्ट कर सकते हो, वो भी बहुत सारी ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं। ये पूरा प्रोग्राम फ्रेंड्स, बहुत सारी एनालिसिस आती है आपके लिए, बहुत सारे स्टॉक्स आते हैं आपके लिए, लगातार बहुत सारे वीडियोस हमेशा अपडेट होते रहते हैं वीडियोस कि आपको मार्केट के साथ एकदम हेड टू हेड रखे। आप ये समझे कि आप जो देख रहे हो, आप जो पढ़ रहे हो, वो मार्केट में कैसे अप्लाई होता है। मेंटरशिप है फ्रेंड्स, हैंड होल्डिंग है और जैसे मैंने आपको कहा सीरियस ट्रेडर्स के लिए है। तो अगर आप इच्छुक है तो ये एक बार प्रोग्राम को जरूर देखें, राइट। इसके अलावा हमारे पास शॉर्ट प्रोग्राम्स हैं, अगर आप अपनी एग्जिस्टिंग स्किल्स को अपस्किल करना चाहते हो तो ये शॉर्ट प्रोग्राम है। हमारा सबसे फेमस प्रोग्राम है इंट्राडे ट्रेडिंग का प्रोग्राम और ये C PAT program. C PAT program हमारा मोस्ट सॉर्ट आफ्टर प्रोग्राम है और intraday trading most sought after program है। बॉलिंजर बैंड नहीं ले तो भी चलेगा, वीएसए वॉल्यूम का प्रोग्राम है। तो ये तीन प्रोग्राम हमारा बहुत बहुत ही फेमस प्रोग्राम है। तो अगर आप अपने अगर आप इतने सीरियस नहीं हो ट्रेडिंग के बारे में और अगर आप सोचते हो कि नहीं ये छुट्टा पुट्टा पैसा ही कमाएंगे, तो ये प्रोग्राम भी आप देख सकते हो। हाँ, अगर ये प्रोग्राम लेने के एक महीने के अंदर आप डिसाइड करते हो कि आपको मेंटरशिप लेनी है, तो इस प्रोग्राम में आपने जितना पैसा इन्वेस्ट किया है वो हम आपको मेंटरशिप में उतना पैसा एडजस्ट कर देंगे आपकी फी को। तो एक महीने के अंदर, वन मंथ के अंदर, within one month of taking this program आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा। लेकिन ये चीज का ध्यान रखिएगा, इसके बियॉन्ड आप आओगे तो हम आपकी हेल्प नहीं कर पाएंगे। ये देखिए, ये हमारे मेंटरशिप के रिजल्ट्स हैं। जैसे मैंने आपको कहा कि मैं आपको रिजल्ट दिखाऊंगा, ये हमारे मेंटीज के पास रिजल्ट्स हैं और।
वो वो ट्रेड करके हमारे हमें ये शेयर करते हैं कि सर आपके वजह से ऐसा कुछ हो रहा है। तो देखिए सर, ये उनके रिजल्ट्स हैं और जिस तरह से वो मेहनत कर रहे हैं, ये रिजल्ट उनके सामने मेहनत है उनकी, कैपिटल है उनका, मेरा कुछ नहीं है सर, ये सब उनकी ही है। यहाँ पर देखिए जो भी यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कमाई, ये 125 की या यहाँ पर 2 लैक्स की, ये 30 लैक्स इनका एम टू एम, ये 76,000, राइट। तो अगर आप सही तरीके से सही नफ्स पकड़ लेते हो, देखिए 164 राइट, 2,62,000, तो अगर आप सही तरीके से सही नब्ज पकड़ लेते हो फ्रेंड, अगर मार्केट के सही तरीके से सही नब्ज पकड़ लेते हो तो आपका प्रॉफिट हो गई होगा। सर फ्रेंड देखिए हमारे पास पोर्टफोलियो मैनेजर्स भी हैं जो दूसरे के मनी, जो दूसरे औरों के मनी मैनेज करते हैं, वो हमारे पास भी हैं जो हमसे सीख रहे हैं, राइट। और ग्लोबली राइट, इवन हमारे पास इवन हांगकांग से, साउथ कोरिया से हमारे पास मेंटीज हैं, टर्की से, right, Australia, US, UK, right, यहाँ यहाँ से हम लोग के पास मेंटी है। तो काफी एक किसे बोलते हैं ना, बहुत ही जबरदस्त जुड़ाव है और बहुत ही जबरदस्त लर्निंग होती है, राइट। और मैं आपको ये भी बता देता हूं, engineers, doctors, right, MBS, IIT वाले, आईआईएम वाले, ये सब हैं हमारे ग्रुप में। तो ये सब अगर सीख रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि किस लेवल की प्रोग्रामिंग और किस लेवल की ट्रेडिंग हम सिखाते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं, ये आ, हमारे प्रोग्राम की बात। अब हम आएंगे ट्रेंड बेस stop loss में, जहां पर हम यूज करेंगे मूविंग एवरेज। अब आप ये सोचोगे कि लास्ट लास्ट video में हम लोगों ने आपके साथ मूविंग एवरेज की बात की थी और मैंने कहा था आपको कि मूविंग एवरेज एक बहुत ही बहुत ही वर्सटाइल टूल है। अब आप देखो मूविंग एवरेज को हम कैसे इस्तेमाल करेंगे एक तरीके से, जहां पर आप मूविंग एवरेज को as a stop loss use कर सकते हो ट्रेंड ट्रेडिंग के लिए। अगर आपने ट्रेंड में एंट्री ली और आपको ट्रेल करना है तो ये भी एक तरीका है। अच्छा, मूविंग एवरेज आप कब इस्तेमाल करोगे ट्रेंड ट्रेल करने के लिए? जब मार्केट की वॉलेटिलिटी नॉर्मल रहेगी। जैसे मैंने कहा कि जब बहुत वॉलेटाइल मार्केट हो उस समय आप सुपर ट्रेंड यूज कर सकते हैं, लेकिन जब मार्केट की वॉलेटिलिटी नॉर्मल हो उस समय आप मूविंग एवरेज यूज कर सकते हैं। तो यहां पर देखिए मूविंग एवरेज कैसे यूज करेंगे, हम हाई लो बैंड बनाएंगे। मूविंग एवरेज का हाई लो बैंड बनाएंगे, 10 ऐसे में यूज करेंगे, ten ten period simple moving average, 10 period simple moving average का हाई एंड लो बैंड बनाएंगे, right, high and low band बना, आसान है, ट्रेडिंग व्यू में आराम से बना सकते हैं आप। हाई एंड लो बैंड हम लोगों ने बनाया और आप देखो कि ये इनिशियल पोजीशन थी हमारी और मार्केट अप ट्रेंड में है तो मार्केट थोड़ा कम वॉलेटाइल है, तो ये हमारी इनिशियल पोजीशन थी। अब आप देखो कि ये जब मूविंग एवरेज के अंदर जब तक प्राइस बंद हो रही है, इस बैंड के अंदर जब तक प्राइस बंद हो रही है, हम अपने पोजीशन को बनाए रखेंगे, क्योंकि ट्रेंड ट्रेडिंग के लिए मूविंग एवरेज से अच्छा टूल तो कोई है नहीं। और 10 पीरियड का मूविंग एवरेज प्राइस को बहुत क्लोजली फॉलो करेगा। अच्छा फ्रेंड्स, अब आप बोलोगे कि बैंड मैंने क्यों लिया, देखिए बैंड का मतलब, बैंड से ये होता है ना कि आपको थोड़ा रूम मिलता है, आपको थोड़ा बफर मिलता है, आपको थोड़ा जगह मिलती है, प्राइस को मूव करने के लिए जगह मिलती है। अगर एक सिंगल लाइन होता है मूविंग एवरेज तो प्राइस ऐसे नीचे चला जाएगा तो आप तो निकल जाओगे ना यहाँ पर, लेकिन अगर ये ऐसे बैंड हमने बना दिया तो प्राइस को थोड़ा रूम मिल गया मूव करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए हम लोगों ने उसी हिसाब से यहाँ पर, इसीलिए हम लोगों ने टेन पीरियड का बैंड लिया। अच्छा, टेन पीरियड का क्यों लिया? क्योंकि टेन पीरियड जो मूविंग एवरेज है फ्रेंड्स, टेन पीरियड जो मूविंग एवरेज है वो प्राइस के बहुत करीब रहता है, राइट। प्राइस को बहुत करीब से ट्रैक करता है टेन पीरियड का मूविंग एवरेज, इसीलिए हम लोगों ने टेन पीरियड के मूविंग एवरेज को यूज किया है, राइट। तो यहां पर देखिए इस जगह पर, इस जगह पर देखिए प्राइस जो है वो मूविंग एवरेज के अंदर बंद होती है, प्राइस मूविंग एवरेज के ऊपर बंद होती है, प्राइस मूविंग एवरेज के अंदर बंद होती है। यहां पर प्राइस ने मूविंग एवरेज को ब्रीच कर दिया, तो आपने जो ट्रेड करीबन 280 के पास लिया होगा वो आप एग्जिट करोगे 330 के पास, राइट। ये आपका, और इनिशियल स्टॉप तो आप यहां पर लगाओ या यहां पर लगाओ, जो आपकी मर्जी, आपके श्रद्धा के हिसाब से आप लगा सकते हो। तो यहां पर मूविंग एवरेज को हम इस्तेमाल कर रहे हैं, टेन पीरियड मूविंग एवरेज का बैंड इस्तेमाल कर रहे हैं। लो वोलेटाइल कंडीशन में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, हाई वोलेटाइल कंडीशन में ये उतना इफेक्टिवली काम नहीं करेगा। देखिए टाटा मोटर्स सेम वही ट्रेड है जो हम लोगों ने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया, ten high period low period moving average को इस्तेमाल करके। और यहां पर देखिए ये जब तक प्राइस मूविंग एवरेज के बैंड के अंदर बंद हो रही है आप जो है इसको इस्तेमाल कर सकते हो एज ए ट्रेलिंग फाइनली यहां पर निकलता है। तो आपने अगर समवेयर यहां शॉर्ट किया होगा 470 पे, तो ये 409 के आसपास आपको एग्जिट देगा, राइट। बड़े बड़े लार्ज कैप स्टॉक में अगर आप सत्तर सत्तर रुपए शॉर्ट ट्रेड में, लॉन्ग ट्रेड में निकाल लेते हो तो और क्या चाहिए। यहां पर फ्रेंड्स क्या चीज सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या प्ले करती है ना, आपका माइंडसेट, आपका कन्विक्शन प्ले करता है। और अगर आपका माइंडसेट, आपका कन्विक्शन आप उस हिसाब से डेवलप कर लो तो आपको मार्केट पैसा बना के देगा ही देगा। सही टूल होना चाहिए आपके पास, एंट्री की सही टूल होनी चाहिए, आपको सेटअप पहचानना चाहिए। और उसी चीज में हम मदद करते हैं आपकी कि आपको कैसे सेटअप पहचान ले आप। हम लोगों के बैक टेस्ट सेटअप है, बैक टेस्टेड बीस बीस पच्चीस पच्चीस साल के डेटा हम लोगों ने बैक टेस्ट किया है। यूएस मार्केट में हम लोगों ने 50 इयर्स का डेटा बैक टेस्ट किया है हमारे हमारे जो सेटअप्स है उस पर। और उसके बाद जो सेटअप्स की प्रोबेबिलिटी आती है कम से कम 60 टू 65 परसेंट की प्रोबेबिलिटी आती है सक्सेस की। बहुत स्ट्रांग प्रोबेबिलिटी है ये। कोई कोई सेटअप 70 परसेंट तक की प्रोबेबिलिटी है, बैक टेस्टेड है, हवा में बात नहीं कर रहे, ठीक। तो ये मूविंग एवरेज देखिए, और भी सेम देखिए लार्सन टर्बो ब्रेकआउट और ये मूविंग एवरेज यहां पर निकलेंगे जब मूविंग एवरेज के बैंड के नीचे प्राइस बंद हो गया। ब्रेकआउट पे आपने ट्रेड लिया और यहां पर समवेयर आपका ट्रेड, यहां पर हम बोल सकते हैं करीबन सोलह सौ सोलह सौ अस्सी के पास, और यहाँ पर आपको एग्जिट मिल रहा है 1920 के पास। तो लार्सन टर्बो जैसा लॉन्ग आपको डिसिप्लिन में रखता है। ये जो ट्रेलिंग मूविंग एवरेज है, ट्रेलिंग है, ट्रेल जो कर रहे हैं मूविंग एवरेज, जो बैंड है आपको, अब आप सोचो यहाँ पर एक सिंगल लाइन होती इस तरह से, तो आप तो यहाँ पर निकल जाते हैं। कई लोगों को मैं देखता हूं कि सिंगल मूविंग एवरेज जो होता है, एक सिंगल लाइन यूज करते हैं stop loss के लिए, या सिंगल लाइन यूज करते हैं सपोर्ट रेजिस्टेंस के लिए, जो भी है, लेकिन वो तो आपको ट्रैप कर देगा ना। गलत चीज नहीं सीखनी चाहिए कहीं से भी, अगर कहीं से भी आप सीख रहे हो तो गलत चीज नहीं सीखनी चाहिए। और एक और है डॉन्चियन चैनल। चलिए देखिए, इसकी मैंने आपके साथ चर्चा नहीं की, लेकिन ये मैं आपको बता दूं, डॉन्चियन चैनल जो होता है वो भी मूविंग एवरेज की तरह, ए, ए, वो stop loss की तरह काम होगा। ये क्या होता है ना, हाई लो पॉइंट जो होते हैं, हाई लो पॉइंट जो होते हैं, दस पीरियड का हाई, दस पीरियड का लो, एक तरह का फिक्स्ड टाइप ऑफ है, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखाता हूं, मजेदार चीज है। डॉन्चियन चैनल क्या करते हैं ना, जनरली एक मूव के हाई और लो पॉइंट को प्लॉट कर देते हैं। तो समझिए आप दस, पिछले दस दिन के डॉन्चियन चैनल को देख रहे हो तो वो दस दिन का हाई प्लॉट कर देगा और दस दिन का लो प्लॉट कर देगा, राइट। अब आप समझो हमने यहां पर क्या किया, दस, पिछले दस दिन का हाई, जब हम लॉन्ग ट्रेड ले रहे हैं तो हमने पिछले दस दिन के लो के नीचे अपना stop loss लगा दिया। दस दिन के लो का डॉन्चियन चैनल हम लोगों ने प्लॉट, दस दिन का लो मतलब दो हफ्ते का, टू वीक है ना, पांच ट्रेडिंग सेशन मिलते हैं, तो दस दिन के बात करें दो वीक, तो अगर दस दिन के मूविंग एवरेज, दस दिन के लो को तोड़ देता है प्राइस, दस दिन के डॉन्चियन चैनल को प्राइस अगर तोड़ देता है, दो वीक के ट्रेंड को तोड़ दिया, दो वीक के मूव को तोड़ दिया, इसका मतलब कुछ ना कुछ आ, अलग होने वाला है या कुछ ना कुछ अलग हो रहा है, हो सकता है ट्रेंड ने अपनी रुख चेंज कर ली। तो ये एक और तरीका मैं आपके साथ आज डिस्कस करूंगा, मजे, मजेदार है। देखिए तो यहां पर देखिए, ये दस दिन का डॉन्चियन चैनल हम लोगों ने, हम लोगों ने प्लॉट किया, अपर और लोअर लाइन, यहां से हम लोगों ने लॉन्ग ट्रेड्स लिए, हम लोगों ने लॉन्ग ट्रेड्स यहां पर लिए, और यहां पर देखिए ये जो ट्रेड है ये अपने दस दिन के लो को पूरा सेव करके चल रही थी, दस दिन के लो को सेव करके चल रही थी, यहां पर इसने अपने दस दिन के लो को टच कर लिया। जैसे ही प्राइस अपने दस दिन के लो को टच करती है, इसका मतलब कि भैया कुछ ना कुछ गड़बड़ है, ऐसा कोई मूव आया है जो पिछले दस दिन में नहीं आया, अपने दस दिन के लो को टच कर रही है। ये जो डॉन्चन चैनल, ये जो ये जो प्राइस यहां पर जो प्लॉट हुआ है ना फ्रेंड्स, मैं आपको बताऊं ये जो प्राइस यहां पर क्यों प्लॉट हुआ है, ये ये जो प्लॉट हुआ है, ये जो है ना दस दिन का लो है, पिछले दस दिन का लो है ये वाला पॉइंट, ये जो व्हाइट लाइन जो है वो पिछले दस दिन का लो है, राइट। तो अगर प्राइस अचानक में राइट अपने दस दिन के लो को टच कर रही है, अभी तक तो प्राइस ने नहीं किया था, अचानक में ऐसा क्या हुआ कि प्राइस ने अपने दस दिन के लो को टच कर लिया, तो जैसे ही प्राइस अपने दस दिन के लो को टच कर ले, समझ जाओ कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। दया, गड़बड़ है, तोड़ दो दरवाजा, राइट। आप दरवाजा मत तोड़ो, आप अपनी पोजीशन से निकल जाओ। यहां पर बहुत उम्दा तरीका, देखिए एकदम आसान तरीका मैं आपको बता रहा हूं, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको जाके अलग से मेहनत करनी पड़ेगी, कुछ समझना पड़ेगा, कोई कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल फॉर्मूला है, ऐसा कुछ नहीं है, सब सिंपल है। जैसे मैंने आपको कहा ना कि आपको सिर्फ अपना नजरिया बदलना है, नजर सेम है, टूल्स सेम है, बस उसको यूज करने का थोड़ा सा नजरिया चेंज कर लेना है, तो बहुत कुछ आपको अलग मिलना शुरू हो जाएगा। यहां पर देखिए, ये प्राइस आपने यहां पर शॉर्ट किया, ये आपने डबल, डबल, डबल टॉप जिसे बोलते हैं उस पर शॉर्ट कर दिया, और हम यहां पर 10 दिन के हाई को अपना stop loss मान के चल रहे हैं, राइट, ट्रेल कर रहे हैं। तो यहां से लेके देखिए, यहां से लेके यहां तक प्राइस ने अपने 10 दिन के हाई को टच ही नहीं किया, लेकिन इस कैंडल पे ऐसा कुछ हुआ जो प्राइस जो है अपने 10 दिन के हाई को एक बार टच कर लेती है। तो अब एक बात बताओ, जब हम लोगों ने देखा कि भैया ये मई में ब्रेकडाउन हुआ, मई जून जुलाई अगस्त, मई जून जुलाई, ये पिछले ढाई महीने से अपने 10 दिन के हाई प्राइस को ही नहीं छू रही थी, अचानक में ऐसा यहां पर कुछ हुआ कि ये अपने 10 दिन के हाई को टच कर रही है। इसका मतलब कोई ना कोई तो यहां पर खेल खेल रहा है, मिस्टर गोगो आ चुका है और उस आप यहां तुरंत निकल जाओ, और आप देखो तुरंत निकलते ट्रेंड जो है एक बार में रुख बदल लेता है, मतलब कि यहां पर स्ट्रेंथ आ गई है। जो कैंडल, जो प्राइस अपने 10 दिन के हाई को टच नहीं कर पा रही थी पिछले ढाई महीने से, अचानक में ऐसा क्या हुआ कि वो अपने 10 दिन के हाई को टच करना शुरू कर देती है। इसका मतलब यहां पर बाइंग आ रही है, इसका मतलब यहां पर प्राइस जो है मोमेंटम गैदर कर रही है, ऑपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड बन सकता है, ऑपोजिट डायरेक्शन में प्राइस जो है वो मूव हो सकती है। वैसे ही देखिए यहां पर ये बैंक निफ्टी के फ्यूचर का चार्ट है, डेली चार्ट है। आप यहां पर देखो बैंक निफ्टी यहां से मस्त चले जा रहा था और एक बार भी अपने 10 दिन के लो को टच नहीं कर रहा था, एकदम मस्त यहां से ट्रेंड मिल रहा है, स्ट्रॉन्ग ट्रेंड है, 10 दिन के लो को टच ही नहीं कर रहा है, इतना स्ट्रॉन्ग ट्रेंड है। यहां पर अचानक में फ्रेंड कुछ होता है जहां पर बैंक निफ्टी आकर अपने 10 दिन के लो को अचानक में टच कर लेती है। यहां पर ऐसा कुछ होता है कि जहां पर बैंक निफ्टी अपने 10 दिन के लो को टच कर लेती है। क्या करना है अपने को, क्या करना है, जैसे ही ऐसा हो कुछ ना कुछ अलग हो गया है, निकल जाओ, निकल जाओ। ये हम लोगों को बता देती है कि कुछ ना कुछ डिफरेंट हो गया है, राइट। अब हम आएंगे फिक्स्ड रुपी stop loss में। देखिए फिक्स्ड रुपी stop loss, आ, ये जनरली किस तरह का stop loss होता है। अगर आप किसी ट्रेड में घुसते हो और आपने प्री डिफाइंड कर लिया कि इस ट्रेड में चाहे कुछ भी हो जाए, मैंने एंट्री की है, इस ट्रेड में मैं 5000 से ऊपर लॉस नहीं करूंगा, जैसे ही मेरा लॉस, मेरी पोजीशन पाँच हज़ार लॉस में जाएगी, मैं एग्जिट कर लूँगा। Fixed rupee stop loss. Trade में घुसते ही आपने डिसाइड कर लिया कि इसमें, इस ट्रेड में मैं पाँच हज़ार से ज्यादा नहीं खोऊँगा, फिक्स्ड रुपी stop loss. जैसे ही दूसरा ट्रेड आपने लिया, आपने डिसाइड कर लिया कि इस ट्रेड में मुझे, आप समझो, पच्चीस सौ से ज्यादा नहीं खोने, राइट। आपकी श्रद्धा के अनुसार पच्चीस सौ से ज्यादा नहीं खोने, फिक्स रुपी stop loss आपने सोच के रख लिया कि इससे ज्यादा मैं नहीं खोऊँगा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं निकल ही जाऊँगा। तो आपने ये सोच लिया, तो पच्चीस सौ जैसे ही आपका लॉस होता है आप पोजीशन से निकल जाते हैं। ठीक है, ये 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 फिगर आप कैसे डिसाइड करोगे? कभी कभी ये फिगर अपने कैपिटल पे भी डिसाइड कर सकते हो। तो कैसे समझिए, आपका कैपिटल जो है एक लाख का है, दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, एक लाख रुपए। अब आपने डिसाइड किया कि ये जो एक लाख रुपए मेरा कैपिटल है, मैं एक ट्रेड में अपने कैपिटल का दो परसेंट से ज्यादा नहीं खोऊँगा, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं अपने एक ट्रेड पे दो परसेंट से ज्यादा नहीं खोऊँगा। तो आपका stop loss, fix rupee stop loss हो गया दो हजार रुपए। अब जैसे ही आपने कोई पोजीशन में एंट्री करी, वो दो हजार रुपए लॉस में गया, आप कर जाओ एग्जिट, राइट। भाई दो परसेंट से ज्यादा आपको खोना नहीं है, ये आपका रूल है, ये आपने रूल प्री डिफाइंड किया है। ये तरीका क्या अच्छा तरीका है? नहीं, ये अच्छा तरीका नहीं है, लेकिन कुछ नहीं से कुछ बेटर है। अगर आप टेक्निकल एनालिसिस नहीं सीखना चाहते, अगर आप पैटर्न बेस्ड stop loss नहीं रखना चाहते, अगर आप trailing stop loss नहीं रखना चाहते, तो अपने दिमाग में एक चीज माइंडसेट कर लीजिए कि इस ट्रेड में मैं इससे ज्यादा नहीं खोऊँगा, चाहे कुछ भी हो जाए। अब ये नहीं खोऊँगा, इसका मतलब ये मत करना मेरे भाई कि एक लाख का आप ये सोचो कि एक लाख रुपए है, इस ट्रेड में जब तक पचास हजार रुपए मैं नहीं खो दूं मैं इस ट्रेड से नहीं निकलूं। ऐसा मत करना, ऐसा मत करना। कभी भी एक सिंगल ट्रेड में अपने कैपिटल का आठ परसेंट से ज्यादा हिस्सा मत लगाना हाथ पर। ये लक्ष्मण जी की रेखा समझ लो, इसको लक्ष्मण रेखा समझ लो। आठ परसेंट से ज्यादा अपने कैपिटल का किसी भी एक ट्रेड पे दाव पे मत लगाना, ये भी हायर साइड पे है। आप अगर आड़ू ट्रेडर हो, अगर आप अखरू ट्रेडर हो, कुछ नहीं सीखना चाहते, कुछ नहीं करना चाहते, बस बैठे बैठे मजे से टिप ब्रोकर ने बोला हाँ भाई खरीद लो रिलायंस, मोटा भाई खरीद लो, ये ब्रोकर ने बोला एक्सिस बैंक खरीद लो, वो ब्रोकर ने बोला वेदांता खरीद लो, वो ब्रोकर ने बोला अदानी खरीद लो। आपने ब्रोकर के मामले पे या टीवी पे वो सुंदर कन्या को देखकर, वो सुंदर कन्या मुस्कुरा के बोली, ऐसे अपनी बत्ती सी दिखाकर, वाह राजू आपके दांत तो मोतियों से चमक रहे हैं, आप हो गए खुश। और उसने बोला कि आप देखिए क्यों ना हो मास्टर जी, मैं कोलगेट दंत मंजन का इस्तेमाल करता हूं, तो आपने खरीद लिया कोलगेट, राइट। तो आप ऐसे अगर खरीद रहे हो, चाहे टिप पे खरीद रहे हो, ब्रोकर पे, टीवी पे, कुछ भी तरीके से खरीद रहे हो, आप stop loss टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस में नहीं लगाना चाहते तो ये फिक्स्ड stop loss रूल भी जरूर ही आप मेंटेन करें। अपने कैपिटल का आठ परसेंट से ज्यादा किसी भी सिंगल ट्रेड में प्लीज मत खोए, राइट। तो ये आप लोगों के लिए है, उन लोगों के लिए है, आप लोगों के लिए नहीं, सॉरी, उन लोगों के लिए है जो कि कुछ भी नहीं सीखना चाहते, जो कि टिप कॉल वगैरह पे ट्रेड करते हैं। अगर आप कोई टिप की कॉल की सर्विसेज भी लेकर रखें तब भी आप ये रूल को फॉलो करें, वो चाहे कुछ भी बोले आप उसकी बात ना माने। मैक्सिमम stop loss आपका आठ परसेंट होना चाहिए, किसी भी हाल में इससे ज्यादा आपको नहीं जाना है, ये लक्ष्मण रेखा मान के चलो। अब हम बात करेंगे दो बोनस सेटअप की। उफ, कितने तरीके कर दिए भाई, मैंने तो गिने ही नहीं, कितने तरीके बता दिए आपको, अरे तो दस ग्यारह तरीके बता ही दिए होंगे। और अब मैं आपको बोनस तरीके बताना चाह रहा हूं, क्योंकि अगर आप bharat jhunjhunwala के साथ हो, प्रो आर के साथ हो, तो आपको हमेशा मिलेगा कुछ अलग। फ्री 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 की चीजें बहुत पसंद आती है हमें, है ना, राइट। तो ये है बोनस सेटअप। दो बोनस सेटअप मैं आपको दिखाता हूं जो कि आप stop loss यूज कर सकते हो, इंडिकेटर बेसिस पे ही है, और ऐसे इंडिकेटर हैं जो कि खासकर stop loss के लिए ही बनाए गए हैं, उन्हें उनका जन्म ही हुआ है stop loss के लिए। पहला इंडिकेटर है, ये आपको हर एक, अ, ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर में मिल जाएंगे, इसके लिए आपको अलग कोडिंग वोडिंग की जरूरत नहीं है। पहला है चंदे क्रोल इंडिकेटर, चंदे क्रोल इंडिकेटर, राइट। ये जो है ये एक, अ, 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 जिसे हम बोले किस चीज को इस्तेमाल, वोलेटिलिटी, ये वोलेटिलिटी को इस्तेमाल करके इन्होंने थोड़ी सी जो एटीआर है, एटीआर की जो कैलकुलेशन है उसको थोड़ा सा रिफाइन कर दिया, थोड़ी अलग कैलकुलेशन करके इन्होंने ये stop loss का मेथड जो है वो खोजा। लॉन्ग और शॉर्ट का stop loss मेथड अलग अलग है, दो लाइन प्लॉट होती है। अगर आप लॉन्ग हो तो आपको नीचे वाला लाइन फॉलो करना है, अगर आप शॉर्ट हो तो आपको ऊपर वाला लाइन फॉलो करना है। तो देखिए ये चंदे क्रोल स्टॉप, अच्छा इसकी सेटिंग भी मैंने थोड़ी सी उसमें खुजली कर दी है, इसकी सेटिंग में भी। इसकी सेटिंग आपको रखनी है seven one nine, seven one nine, ये सेटिंग आपको इसकी रखनी है। फ्रेंड्स अगर आपको ये प्रेजेंटेशन चाहिए, अगर आप सोच रहे हो कि ये प्रेजेंटेशन आपको मिल जाए तो मजा आ जाए, ये प्रेजेंटेशन आपको जरूर मिल जाएगी। आपको सिर्फ एक काम करना है, अपने दोस्तों के साथ ये वाला video शेयर कर देना है। जल्दी से इस video के लिंक को कॉपी करिए और जल्दी जल्दी व्हाट्सएप ग्रुप में, आपकी फैमिली के व्हाट्सएप ग्रुप में, फ्रेंड्स के व्हाट्सएप ग्रुप के, कॉलेज के व्हाट्सएप ग्रुप में, किटी पार्टी के व्हाट्सएप ग्रुप में, जिम के व्हाट्सएप ग्रुप में, मॉर्निंग वॉक के व्हाट्सएप ग्रुप में, किचन कुकिंग के व्हाट्सएप ग्रुप में जल्दी से video शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। बहुत सारे टेलीग्राम ग्रुप में, फेसबुक में, लिंक्डइन में, ट्विटर पे, कहीं पर भी ये video आप शेयर कर दीजिए और हमें इस नंबर पे बता दीजिए nine seven four eight one seven double three double three. इस नंबर पे आप सिर्फ एक व्हाट्सएप डाल दीजिए स्क्रीनशॉट के साथ कि सर आपका video हमने शेयर कर दिया है। तो हमारा बंदा जो ये नंबर यूज करता है आपको देर सवेर ये प्रेजेंटेशन भेज देगा। रखिए, गो थ्रू करिए, मजेदार चीज है, लर्निंग फॉर लाइफ है सर, लर्निंग फॉर लाइफ। ये यूट्यूब पे video रहे नहीं रहे, हटा दिया जाए, मैं खुद हटा दूं, पता नहीं, लेकिन ये अगर आपके पास रहेगा तो आपके लिए लर्निंग फॉर लाइफ है। तो यहां पर देखिए चंदे क्रोल ये इंडिकेटर है, 719 की यहां पर सेटिंग लगा दी है। ये देखिए ब्रेकआउट हुआ, ये यहां पर ब्रेकआउट मिला हम लोगों को। अब हम यहां पर चंदे क्रोल इंडिकेटर से इसको ट्रेल कर रहे हैं, यहां पर ये एग्जिट आ गया। ये एटीआर अगर आपने देखा होगा, एटीआर प्राइस से थोड़ा सा दूर रहता है, थोड़ा सा दूर रहता है, मूविंग एवरेज जो है प्राइस के एकदम करीब आ जाता है, लेकिन ये जो चंदे क्रोल है ये उन दोनों चीज को बैलेंस कर रहा है, दोनों चीज को बैलेंस कर रहा है चंदे क्रोल इंडिकेटर। यहां पर देखिए सेम, अगर आपने शॉर्ट लिया है, जैसे मैंने आपको कहा कि दो लाइन प्लॉट होगी, एक तो नीचे एक ऊपर। जब हमने शॉर्ट लिया तो हमें ऊपर वाली लाइन को फॉलो करना है। तो यहां पर अगर आपने समझिए किसी कारण से शॉर्ट लिया है तो आपकी एग्जिट यहां पर होगी, जब ये प्राइस चंदे क्रोल इंडिकेटर को ब्रीच करते, उसके ऊपर बंद हो तब भी आप निकल सकते हो, उसको ब्रीच करते तब भी आप निकल सकते हो, आपकी श्रद्धा के अनुसार। ठीक है, चंदे क्रोल इंडिकेटर। नेक्स्ट है P S A R, parabolic S A R जिसे बोला जाता है, parabolic support and resistance. P S A, S A R का मतलब सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, पी मतलब पैराबॉलिक। तो ये जो इंडिकेटर है ये वेल्स वाइल्डर जूनियर ने बनाया था, वही बंदे हैं जिन्होंने ADX, RSI, ATR, ये सब उन्हीं की देन है। तो ये जो पी एस ए आर है उन्होंने बनाया था। तो ये पी एस ए आर क्या होता है ना फ्रेंड, जैसे जब प्राइस ऊपर की तरफ जाती है ना तो इसके नीचे ऐसे छोटी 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 मिंडी लगा देती है। जब प्राइस नीचे की तरफ आती है ना तो उसके ऊपर छोटी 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 ऐसे ऐसे मिंडी लगा देती है। तो ये जो मिंडी होती है, मिंडी मतलब डॉट्स, राइट, ये जो मिंडी होती है, ये जो डॉट्स होती है, ये वो stop loss का काम करती है, पी एस ए आर, राइट। तो ये देखिए पी एस ए आर को कैसे इस्तेमाल करेंगे। तो यहां पर आप देखिए आपको दिख रहा होगा कि जैसे ही प्राइस ऊपर की तरफ जा रही है, प्राइस ऊपर की तरफ जा रही है, ये व्हाइट कलर की देखिए मिंडिया आपको दिख रही है, हाँ बिंदी दिख रही है, हाय हाय तेरी बिंदिया रे, है कि नहीं? तो ये बिंदी <laughs> बिंदी दिख रही है आपको। तो यहां पर देखिए ये बिंदिया आपको दिख रही है। तो अब जैसे ही डॉट ऑपोजिट डायरेक्शन में अपीयर हो जाए तो ये हमारा ये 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 हमारा stop loss, ये ये बिंदी हमें दिख रही थी। अब डॉट्स देखिए अचानक में ऑपोजिट डायरेक्शन में चली गई। यहां प्राइस थोड़ा सा रुख बदलती है, डॉट जो है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में चली जाती है। तो जैसे ही डॉट ऑपोजिट डायरेक्शन में चली जाए, ये जो लास्ट मिंडी आपको दिखी इस ट्रेंड के डायरेक्शन में, जो लास्ट मिंडी आपको दिखी वो आपका stop loss है। बस सिंपल, वो आपका stop loss है। पैराबॉलिक का इसका भी मैंने जो इंडिकेटर वैल्यू है वो मैंने चेंज कर दिया, 0.02, 0.03 ये वाला चेंज हुआ है और 0.02। भाई ये सब बैक टेस्ट से हम लोगों ने खोजा है, ऐसे हवा में हम बात नहीं करें, बैक टेस्ट की वजह से ये हम लोगों ने चेंज किया है। इसीलिए कहा ना कि बैक टेस्ट हम लोगों के जो भी मेथड्स हैं, हम लोगों के जो भी तरीके हैं, एकदम थरोली बैक टेस्टेड हैं। तो यहां पर देखिए क्या हुआ, जैसे ही जैसे वापस आते हैं, जैसे ही डायरेक्शन चेंज होने के पहले, जैसे ही यहां पर, यहां पर मिंडी ऊपर की तरफ आई, प्राइस थोड़ा सा करेक्ट करती है, ऊपर की तरफ डॉट चली जाती हैं, जो लास्ट डॉट होता है इन द ट्रेंड डायरेक्शन वो आपका stop loss होता है। तो देखिए प्राइस यहां आती है, इस लास्ट डॉट के, के नीचे नहीं जा पाती है, फिर प्राइस ऊपर चली जाती है, राइट। अब यहां पर देखिए प्राइस वापस ऊपर गई और ये यहां तक, ये है लास्ट डॉट, ये है लास्ट डॉट, प्राइस यहां पर जो है डॉट जो है चेंज हो जाती है, अब नीचे से ऊपर की तरफ आ जाती है। अब हमारा stop loss ये लास्ट डॉट का लेवल हो गया, ऑलराइट। फिर यहां पर देखिए क्या हुआ, फिर यहां पर प्राइस ऊपर की तरफ जा रही है, अब यहां पर ऊपर डॉट, तो अब हमारा ये जो लेवल है, जैसे डॉट ऊपर गई इस कैंडल पे, last dot in the direction of the trend ये था, ये कैंडल के बाद हमारा stop loss हिट हो गया। तो आप देखो कि यहां पर करेक्शन में भी ये बोल रहा है कि नहीं ये हेल्दी करेक्शन है, ये करेक्शन में भी बोला हेल्दी करेक्शन है, इस करेक्शन में इसने बोला कि हो सकता है करेक्शन थोड़ा डीप हो, और यहां पर देखिए करेक्शन डीप हुआ भी। तो पैराबॉलिक एसआर का यूसेज यूनिक यूसेज है, और सेटिंग चेंज की है मैंने क्योंकि ये ट्रेंड को अच्छी तरह से फॉलो कर रहा है। जैसे मैंने आपको कहा कि निफ्टी 50 स्टॉक के लिए ये सेटिंग है, बाकी स्टॉक्स के लिए अलग-अलग सेटिंग होती है। वैसे ही जितने इंडिकेटर्स होते हैं ना, उनमें थोड़ा सा यही ट्विस्ट होता है। मैगी का मैजिक मसाला यही होता है, राइट। किसी को उसका फॉर्मूला नहीं पता, इसलिए मैगी का मैजिक मसाला अपने को मैगी इतना पसंद है। तो यहां पर देखिए शॉर्ट पोजीशन जैसे हम आते हैं, ये डॉट, ये देखिए ये लास्ट डॉट है यहां पर, ये आपको दिख रहा होगा, ये लास्ट डॉट है in the direction of the trend. थोड़ा सा बड़ा करके दिखा दूं आपको, आज तो मैंने स्क्रीन को बड़ा करना ही भूल गया, छुट्टी छुट्टी में काम हो गया, ठीक है चलिए कोई बात नहीं। तो यहां पर देखिए ये जो डॉट है ये लास्ट डॉट है in the direction of the trend. तो ज-, अपने क्या करेंगे, जैसे ही नीचे डॉट आएंगी अपने इसको stop loss बना लेंगे, और ये देखिए यहां पर stop loss जो है ट्रिगर हो गया। समझ में आ रहा है आपको?
सिंपल है, सिंपल, और कुछ अलग नहीं किया मैं, जैसे मैंने बोला कुछ भी अलग नहीं किया, वही टूल्स वही एप्लीकेशन, थोड़ा से ट्विस्ट के साथ। तो फ्रेंड्स ये था आज का एपिसोड, थोड़ा बड़ा हो गया लेकिन उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया। आप, आप बोलते हो बड़े बड़े video लाओ, इसीलिए बड़े बड़े video लेके आता हूं। उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा, और शेयर और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीक वापस आएंगे, कुछ नया सीखेंगे, कुछ नया करेंगे। तब तक के लिए keep earning, keep learning, keep sharing. जय हिंद, जय भारत। सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा मेरे दोस्त।